तो आप Sales सीखना चाहते हैं तो आज की video आपके लिए है। आज की video एक मिनी कोर्स होने वाला है आपके लिए Sales के अंदर। डिटेल के अंदर स्टेप बाय स्टेप सिखाऊँगा कि Sales किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले Sales का प्रोसेस समझते हैं कि Sales में हमको करना क्या चाहिए। तो अगर मैं Sales को पार्ट्स में बांटूं तो ओवरऑल मैं चार पार्ट्स में बांटना चाहूँगा किसी भी Sales के प्रोसेस को। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि मैं कहूँगा Sales का 40% कॉन्स्टिट्यूट करता है, वो है हमको अपने Customer का ट्रस्ट गेन करना है, Customer हम पे ट्रस्ट करे। अगला पार्ट आता है अपने Customer की नीड को समझना कि उसकी प्रॉब्लम क्या है, उसकी बर्निंग डिजायर क्या है। 30% कॉन्स्टिट्यूट करता है ये भी, तो मतलब 70% तो यहीं खत्म हो गया। अब 20% में आता है अपना ऑफर देना, मतलब हमारे पास में ये प्रोडक्ट है और ये आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करके दे सकता है। और जरूरी नहीं है इस सॉल्यूशन के अंदर हमको अपना ही प्रोडक्ट बताना है, हम उसको नॉर्मल सॉल्यूशन भी बता सकते हैं। और लास्ट में 10% होता है एक्चुअल क्लोजिंग, जहां पे हम प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप एक Sales process को लेके चलो तो सिर्फ चार पार्ट्स ही है जिसको आपको मास्टर करना है। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ रहे हो अपने Customer का ट्रस्ट गेन करना है, ये रिलेटिवली आसान है क्योंकि अभी जो मैं आपको टेक्निक सिखाने वाला हूं उससे आप ये सब कुछ सीख जाओगे। पर लास्ट का जो 10% है ना क्लोज करना, वो उतना ही टफ है, मतलब ये आपको एक्सपीरियंस से ज़्यादा समझ में आएगा। कोर्स में आगे जाने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि Sales जब भी होती है तो दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं Sales के। एक होता है लॉजिकल रिलेशन और एक होता है इमोशनल रिलेशन। मतलब अगर आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हो, अभी रिसेंटली आपने कोई भी प्रोडक्ट खरीदा है ना, तो नीचे कमेंट के अंदर बताना कि आपने उसको क्यों खरीदा है। तो ज़्यादातर लोग क्या कहेंगे, जैसे कि मान के चलो मैंने आईफोन खरीदा, तो मैंने आईफोन क्यों खरीदा? क्योंकि भाई उसकी स्पेसिफिकेशन अच्छी थी, उसका कैमरा अच्छा था, ये था, वो था, वो था। पर एक्चुअली मैं लॉजिकल डिसीजन नहीं लेके गया कि मेरे को वैल्यू फॉर मनी आइटम मिल रही थी। मैंने यहाँ पे इमोशनल डिसीजन भी लिया कि भाई आईफोन लूँगा तो मेरा तौर बढ़ेगा, या आईफोन लूँगा तो शायद मैं जब इंस्टाग्राम पे वीडियोस रील डालूंगा तो वो अच्छी आएगी। तो लॉजिकली दुनिया के लिए या फिर मैं कहूँगा अपने लिए, इंटरनल चीज़ों के लिए मैंने उस प्रोडक्ट को खरीदा होता है। तो आप नीचे कमेंट के अंदर बताओ रिसेंटली आपने कोई भी प्रोडक्ट खरीदा है उसके पीछे लॉजिकल रीजन क्या था और इमोशनल रीजन क्या था। अब ये कोई कहेगा कि इमोशनल रीजन नहीं था, this means कि आप आगे कोर्स को समझ नहीं पाओगे डिटेल के अंदर। तो आपको इस लेवल का अपना दिमाग खोलना है कि आप हर चीज़ के लॉजिकल और इमोशनल दोनों क्वेश्चन समझ पाओ। तो चलो अब सीधा Sales को समझते हैं। तो Sales के प्रोसेस को 9 पार्ट्स के अंदर बांटा गया है। ओवरऑल अगर मैं, अ, बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स की मान के चलूं, सबसे पहला स्टेप होता है Prospecting, जहां पे हम अपने Customer को ढूंढते हैं कि पोटेंशियली मेरा कौन Customer है, वो क्या कर सकता है। उसके बाद हम उन Customer से बात करते हैं, अपॉइंटमेंट लेते हैं।
थर्ड स्टेप के अंदर हम उनको क्वालिफाई करते हैं, चेक करते हैं क्या वो एक्चुअली प्रोडक्ट लेना भी चाहता है या फिर नहीं लेना चाहता। तो ओवरऑल अगर मैं बात करके चलूं, ये जो पहले तीन स्टेप है ये is a market research kind of thing. यहाँ पे आप स्टेप इन नहीं कर रहे हो मार्केट के अंदर, Customer के सामने नहीं जा रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो। नॉर्मली ये चीज़ें फ़ोन के ऊपर होती है। यहाँ पे आप 100 प्रोस्पेक्ट्स को कॉल करते हो और मान के चलते हो 5% 7% लोग ही आगे स्टेप पे जाने वाले हैं। उसके बाद Sales का एक्चुअल पार्ट शुरू होता है, वो होता है अपने Customer से मिलना, उनकी प्रॉब्लम्स को समझना, उनको एक प्रेजेंटेशन देना कि आपका प्रोडक्ट कैसे उनकी हेल्प कर सकता है, और उनकी जितनी भी objections आ रहे हैं, जब भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है प्रोडक्ट लेने के लिए, उसको सॉल्व करना। तो बेसिकली हमारा गोल क्या है, हमारा गोल ये है जितने भी उसके लॉजिकल प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करना। अच्छा सेल्समैन वही होता है जो अपने Customer के सारे objections को सॉल्व कर पाता है। बेसिकली ऑब्जेक्शन का मतलब क्या है, मैं आपको कोई प्रोडक्ट बेचने की कोशिश कर रहा हूँ, अब आप उसको लेने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हो, आपको प्रोडक्ट समझ में नहीं आ रहा, तो मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ क्यों समझ में नहीं आ रहा, और मैं आपको और कन्विंस कर रहा हूँ कि मेरा प्रोडक्ट कैसे आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। This is logical side of sales. तो यहाँ पे आप पूरी कोशिश करते हो एक लॉजिकल mindset क्रिएट करने का उसके आगे कि क्यों आपका प्रोडक्ट बेस्ट है। अगर हम एक नॉर्मल Sales प्रोसेस की बात करके चले तो अब हम सातवें प्रोसेस के अंदर घुस रहे हैं, पर मेरे हिसाब से अब हम तीसरे प्रोसेस के अंदर घुस रहे हैं, वो है क्लोजिंग। क्लोजिंग मीन्स हमको Customer को बताना है कि भाई इतने पैसे दे के तुमको इतनी वैल्यू मिलेगी, आप मुझे पैसे दो और एक्सचेंज में मेरे से प्रोडक्ट या सर्विस लो। क्लोजिंग इज अ आर्ट, और अगर क्लोजिंग सबको आती होती तो सबके सब अच्छे सेल्समैन बन जाते। जो हमने पहले प्रोसेस समझे हैं वो सारे के सारे रिलेटिवली आसान है। अगर मैं Prospecting की बात करके चलूं, जब अब मैं डिटेल में समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा, वो एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, वो बहुत सारे लोग कर सकते हैं। मतलब जो इस video को देख रहे हैं अगर वो इस सिस्टम को समझ जाएंगे तो उसमें से 99% लोग ये कर देंगे डे वन से। सेकंड, अगर मैं प्रेजेंटेशन, आइडिया वगैरह की बात करके चलूं तो वो भी आप कर दोगे। अगेन जो हम video देख रहे हैं, जो भी आप आपको समझा रहा हूं वो आप कर दोगे। थर्ड, इसी का पार्ट है objections को हैंडल करना, वो आपको एक्सपीरियंस से समझ में आएगा। अभी आप एक लेवल की प्रोडक्ट की तैयारी करके गए हो, आपको समझ में आ चुका है कि क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जा सकते हैं, आपने वो सारे के सारे आंसर कर दिए। पर कई बार आपको ऐसे Customer मिलेंगे जो नए-नए टाइप के क्वेश्चन पूछेंगे जिनका आपके पास आंसर नहीं होगा। तो ये ऑब्जेक्शन को हैंडल करना एक्सपीरियंस से आता है। पर अगर आप ब्लेस्ड हो या फिर मैं कहूँगा आपके अंदर एक जीनियस सेल्समैन है, तो आप इस चीज़ को भी बहुत जल्दी मास्टर कर लोगे। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है, वो है क्लोजिंग। क्लोजिंग मीन्स अब Customer को हमने लॉजिकल डिसीजन तो दे दिया है, पर यहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं उसको प्रोडक्ट दिलवाने की कि भाई इमोशनली कैसे उसको ट्रिगर किया जाए प्रोडक्ट लेने के लिए। तो क्लोजिंग इज अ आर्ट, जो कि मैं समझाऊंगा आपको क्लोजिंग का पूरा पूरा प्रोसेस, पर एक छोटा सा ग्रोथ हैक पहले ही देना चाहूंगा, आगे हम डिटेल में समझेंगे सारी चीज़ों को, पर एक ग्रोथ हैक देना चाहूंगा। ये उन बिजनेसेस के लिए है जहां पे पहले से ही Sales हो चुकी है, जहाँ पे पहले से ही कस्टमर्स है। ये नए कोरे business के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं, क्योंकि अगर आप एकदम नया business कर रहे हो तो आपको अपना मैजिक ढूंढना पड़ेगा, मतलब वो इमोशनल क्या चीज़ है जिसकी वजह से प्रोडक्ट बिकता है। पर अगर पहले से ही है तो अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को कॉल करो और उनसे पूछो कि सर हम एक सर्वे कर रहे थे, हम जानना चाहते थे कि आपने हमको ही क्यों चुना, मार्केट में और भी प्रोडक्ट्स थे तो आपने हमको ही क्यों चुना। तो लोग कहेंगे आपकी बेस्ट ऑफर था, बस ये था, बेस्ट वो था। पर और जानने की कोशिश करो कि सर और क्या था। तो आप क्या करोगे, आप 10-15 बंदों से जब बात करोगे ना तो आपको पता लगेगा कोई एक कॉमन चीज़ निकल के आ रही है। अब मैं अपनी बात करके चलूँ तो मैं एक digital marketing का कोर्स रन करता था ऑफलाइन, उसके बाद मैंने उसको ऑनलाइन लाइव किया। मैं फ्यूचर के अंदर उसका रिकॉर्डेड वर्जन निकालने वाला हूँ। तो रिकॉर्डेड वर्जन निकालने से पहले पहले मैंने Customer से सबसे इंटरव्यू लेके जाना कि आपका मैजिक क्या था, आपने क्यों चुना इस प्रोडक्ट को। तो बहुत सारे लोगों से जानने के बाद में मुझे अपना मैजिक फॉर्मूला पता लग गया कि क्यों लोग एक्चुअली प्रोडक्ट लेते हैं। उसके बाद के दो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, वो है कि आपने Customer का प्रोडक्ट तो बेच दिया है, पर आपको मेक श्योर करना है जो आपने कहा है वो चीज़ आप डिलीवर कर पा रहे हो। और दूसरा, अगर आप डिलीवर कर पाओगे तो आपके पास में रेफरल आएगी। तो ये जो आगे का स्टेप है ये आफ्टर Sales process है, इससे पहले जो हमने बात करी वो Sales process है। तो इन सारी चीज़ों को आप डिटेल में समझते हैं। सबसे पहली चीज़ है Prospecting. Prospecting में आगे जाने से पहले हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझनी है Sales की, वो है Psychology of selling. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहुत सारे आजकल मार्केट में सेल्समैन आ रहे हैं और अलग-अलग डिवीजन में घुस रहे हैं, पर उनके पास mindset नहीं है एक एक्चुअल सेल्समैन का। अब समझते हैं एक्चुअल mindset क्या होता है सेल्समैन का। सेल्समैन वो इंसान होता है जो अपनी वैल्यू सिस्टम को कंसिडर करके प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करता है। मतलब आपका वैल्यू सिस्टम है ऑनेस्टी, आप ऐसा रहना चाहते हो, आप अपना ईमान बेचते नहीं हो, आप अपना ईमान बेच के प्रोडक्ट नहीं बेचते हो, आप ऑनेस्टली कोशिश करते हो Customer को उस तरीके से प्रोडक्ट बेचने की जैसे आप चाहते हो कोई आपको प्रोडक्ट बेचे। अगर आपको कोई प्रोडक्ट बेचेगा तो आप चाहते हो कि वो आपको ऑनेस्टली सारी चीज़ें बताए, प्रोज एंड कॉन्स बताए और बाद में आपको अच्छी सर्विस दे। तो आप भी जब भी किसी को कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो तो ओवर कमिट नहीं करना, झूठे कमिटमेंट नहीं देने। एक चीज़ मैंने और देखी है, अगर कोई इंसान नौकरी करता है Sales की ना, तो उसके अंदर देखा है तो वो क्या करता है, वो नौकरी के हिसाब से Sales करता है कि भाई मेरा टारगेट है 5 सेल करने का, 5 सेल कर दी तो ज़िंदगी सफल। हमको क्या करना है, हमको अगर एक एक्चुअल असली सेल्समैन बनना है तो हमको टारगेट्स तो अचीव करने ही है, हमको और ज़्यादा एम्बिशियस होना है। This means कि हमको एक Entrepreneur की तरह सोचना है, ना कि हमको एक सेल्समैन की तरह सोचना है। मतलब हमको मान के चलना है कि यार ये business मेरी वजह से चल रहा है, अगर मेरी वजह से चल रहा है तो मुझे उतनी मेहनत करनी पड़ेगी। जो अच्छे सेल्समैन होते हैं वो एक तरह के डॉक्टर होते हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्वर होते हैं, वो Customer को डॉक्टर की तरह समझते हैं क्या प्रॉब्लम है, उसकी कोर रूट कॉज समझने की कोशिश करते हैं और उनको बेस्ट ऑफर देते हैं कि उनके लिए क्या बेस्ट चीज़ है जो उनकी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है। अच्छा सेल्समैन वो भी होता है जो स्ट्रैटेजिकली सोचता है, मतलब वो जब भी Sales करने के लिए जा रहा है तो उसका दिमाग बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, वो भावनाओं के अंदर नहीं बह जाता। ठीक है, Customer से बात कर रहा था तो भावनाओं में बह गया, या मैं अपनी कहानी सुनाने लगा तो मैं भावनाओं में बह गया। वो स्ट्रेटेजिकली रहता है कि मुझे Sales करनी है, मुझे Sales करनी है, मुझे Sales करनी है। अगेन ईमान नहीं बेच रहा है, पर वो स्ट्रेटेजिकली पहले से प्लान्ड तरीके से आता है, रिसर्च करके। अभी हम समझेंगे इस पूरे प्रोसेस को, पर वो स्ट्रेटेजिकली पहले से ही सोच के आता है मुझे Sales किस तरीके से करनी है, क्या objections आ सकते हैं और उसके क्या आंसर्स होने चाहिए। एक चीज़ और, अच्छा सेल्समैन वो होता है जो अपने आप को ओपन माइंडेड रखता है, वो हमेशा जिज्ञासु रहता है सीखने की। वो जितने भी नए नए सेल्समैन से मिलता है, अगर आप एक सेल्समैन हो digital marketing फील्ड के, तो आप किसी साड़ी वाले के भी मिलने के लिए जा रहे हो या गोल्ड वाले के पास भी मिलने के लिए जा रहे हो, तो आप उसको एनालाइज कर रहे हो कि उसका Sales process क्या है, उसमें से भी दस चीज़ें निकालने की कोशिश कर रहे हो। असली सेल्समैन वो है। ज़्यादातर सेल्समैन, बहुत सारे, मतलब मैं कहूँगा 80-90% सेल्समैन एक लेवल पे आके उसके बाद वहीं सेट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है भाई दिस इज इट, हमको समझ में आ गया है, ये मेरा प्रोसेस है जो कि परफेक्ट चलता है। पर हम ये नहीं देखते हैं कि भाई और क्या लोग कर रहे हैं मार्केट के अंदर, उनमें से क्या-क्या मैं अच्छी चीज़ें निकाल के अपने अंदर डाल सकता हूँ। तो mindset की बात ही कर रहे हैं तो थोड़े से प्रवचन भी दे देता हूँ। तो बेसिकली लॉज के बारे में बात करते हैं जो आपको अच्छा mindset बनाने के लिए मदद कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है law of cause and effect. अगर कोई चीज़ हुई है तो उसके पीछे की कोई ना कोई कॉज होगी। अगर आपको अच्छा सेल्समैन बनना है तो आपको ये वाला mindset क्रिएट करना पड़ेगा। कोई भी चीज़ हो रही है आपके साथ में, आपके Customer के साथ में, उसका कोई ना कोई तो रीज़न होगा। आपको सोचने की कोशिश करनी है, लड़ने की कोशिश नहीं करनी है। अगला है लॉ ऑफ कॉम्पेंसेशन। नाम से ही समझ में आ रहा है, जितनी मेहनत करोगे उतना पैसा कमाओगे। अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो पैसा उस लेवल का नहीं कमाओगे। तो सिंपल सी बात, एक अच्छी कंपनी के अंदर वही लोग एक्सेल करते हैं जो कि कंपनी को पैसा कमा के देते हैं। अगर आप खुद भी अपना business कर रहे हो तो अगर आप 100 लोगों को कॉल करोगे तभी आपके पास में उस लेवल की कन्वर्जन आएगी। ये नहीं होगा यार 10 कॉल करते हैं एक कन्वर्जन आ जाएगी, ठीक है ज़िंदगी जी रहे ऐश कर रहे हैं। अगर आपको ग्रो करना है तो आज 10 करनी है, अगले दिन 12 करनी है, फिर 15 करनी है, फिर 18 करनी है। आपको अपने ऑप्टिमम लेवल पे काम करना है। एक लेवल के बाद आपको पता लगेगा मैं 30 से ज़्यादा कॉल दिन में नहीं कर सकता, तो 30 में से आप 2 लोगों को कन्वर्ट कर पा रहे थे, अब आपको कोशिश करनी है 2 की जगह 3 कैसे करे जाए, 4 कैसे किए जाए, 5 कैसे किया जाए। अगला है लॉ ऑफ कंट्रोल, और ये मेरे को मेरे एमबीए के अंदर एक बहुत बड़े टीचर ने बताया था और तब से मेरे दिमाग में घुसता है कि किसी को भी अपनी ज़िंदगी की चाबी नहीं देनी है। बहुत डीप बात है, मतलब मेरी खुशियों की चाबी मेरे हाथ में होनी चाहिए, कोई भी मेरे इमोशन को मैनिपुलेट ना कर सके। क्योंकि देखो, एक अच्छा सेल्समैन वही है जो फिजिकली, मेंटली और इमोशनली फिट हो।
मतलब अगर आप किसी से मिलने के लिए जा रहे हो, किसी से बात कर रहे हो, आप फिजिकली ठीक होगे तो आप अच्छी एनर्जी से बात कर पाओगे, आप मेंटली और इमोशनली फिट होगे तो आप बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाओगे। अगर आप पहले से ही घर से लड़ाई करके जा रहे हो और उसी mindset से आप किसी Customer के पास पहुंचे तो आपको उसकी छोटी-छोटी बातें भी नेगेटिव दिखाई देगी। जब हमारा नेगेटिव mindset होता है तो हम नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, जब पॉजिटिव mindset होता है तो हम नेगेटिव चीज़ों को इग्नोर करते हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा। अगला है लॉ ऑफ बिलीफ। बिलीफ, यहाँ पे मैं भगवान वाली बात नहीं कर रहा हूँ, पर आपको बिलीफ होना चाहिए कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, हाँ मेरे साथ ये हो सकता है। अगर आप बिलीव ही नहीं करोगे तो आप पाओगे नहीं। ये मैंने व्यापारियों में देखा है, business ओनर्स में देखा है, वो एक लेवल पे आके तृप्त हो जाते हैं। उनको लगता है कि ठीक है मैं यहाँ आ गया, बस दिस इज इट, इससे ऊपर तो मैं जा ही नहीं सकता। अपने बिलीफ सिस्टम से वो रुक जाते हैं। तो मैंने अगर सोचा नहीं तो मैंने पाया नहीं, ये याद रखना। मैं बहुत सारे फाउंडर से मिला, यूनिकॉर्न फाउंडर से भी मिला, तो उनसे मिलके मेरा mindset ये समझ में आया कि यार उनमें और बाकी सब में पता क्या डिफरेंस है, उनका जो लिमिट है ना सोचने की वो बहुत ऊपर की है, वो तृप्त नहीं होते इन छोटी-छोटी चीज़ों से। अगला है law of concentration. Law of concentration मतलब आप अपना mindset जिस भी चीज़ पे फोकस करोगे आप वो चीज़ अचीव कर पाओगे। अब यहाँ पे अगर आप बिलीफ सिस्टम के साथ में लिंक करना चाहते हो तो उसके साथ भी कर सकते हो, और इसको लॉ ऑफ अट्रैक्शन के साथ भी लिंक करना चाहते हो तो उसके साथ भी लिंक कर सकते हो। पर समझाने की कोशिश करता हूँ लॉ ऑफ कंसंट्रेशन होता क्या है। लॉ ऑफ कंसंट्रेशन का मतलब होता है कि अगर मैंने कहा कि मुझे इस Customer को क्लोज करना है या मुझे जानना है कि मेरे प्रोडक्ट का मैजिक क्या है, तो मैं पूरी एनर्जी उसी के अंदर लगा रहा हूँ, इधर उधर और कुछ नहीं सोच रहा हूँ, मेरे दिमाग में और कुछ नहीं चल रहा, तो मेरा पूरा जो दिमाग होगा ना वो उसी चीज़ के ऊपर काम करेगा और वो वहीं के रास्ते ढूंढने की कोशिश करेगा। तो अगर आपको अच्छा सेल्समैन बनना है तो आपको ये फोकस भी लाना पड़ेगा अपने अंदर। अब लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात ही करी थी तो अगला लॉ यही है, law of attraction. Law of attraction basically मैं स्पिरिचुअल नहीं घुसूंगा इसके अंदर, पर मैं बिलीव करता हूँ इसके अंदर। मैंने देखा है, मैं जो सच्चे दिल से चाहता हूँ मुझे वो मिल जाता है। तो क्या जो शाहरुख खान ने बोला ना, पूरे अगर आप सच्चे दिल से किसी भी चीज़ को पाने की कोशिश करो तो पूरी कायनात उसको दिलवाने में लग जाती है। मैं इसमें बिलीवर हूँ। तो अब इसका थोड़ा साइंटिफिक रूप जानने की कोशिश करते हैं, सीन होता क्या है। लॉ ऑफ कंसंट्रेशन भी मान के चलो, बिलीव भी मान के चलो, ये साथ में चल रहा है। तो अभी क्या हुआ, मैं अपने घर से निकला और मैं कहीं पे जाने के लिए लेट हो रहा था। अब मैं लेट हो रहा था, मुझे रेड लाइट दिखाई दी, मैंने कहा ओ यार रेड लाइट हो गई, मैं और लेट हो जाऊंगा, रेड लाइट आ गई, रेड लाइट आ गई। अब मैं टाइम पे निकला, एक दूसरा केस लेके चलते हैं, मैं टाइम पे निकला। अब मेरे को रेड लाइट मिली ना तो मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो क्या होता है, हम नेगेटिव चीज़ों को अपने आप ही हाईलाइट करने लग जाते हैं और वो प्रॉब्लम इतनी होती है हम इतनी बना लेते हैं।
तो हमको ऐसा लगता है कि मैं लेट हो रहा था और मैंने लेट नहीं होना के बारे में सोचा तो इस चक्कर में मैं और लेट हो गया, पर एक्चुअली ऐसा नहीं हुआ। एक्चुअली ये हुआ, आपका बिलीफ सिस्टम ऐसा बन गया कि आप सिर्फ नेगेटिव चीज़ों को हाईलाइट कर रहे थे। और इसके साथ में मैंने एक दूसरी चीज़ भी देखी है, वो ये है, अ, मैं कहूँगा थोड़ा स्पिरिचुअल है, वो है थोड़ा एनर्जी वाला, एनर्जी सिस्टम की। तो अगर आपने सच्चे दिल से कुछ सोच लिया ना, तो पूरा यूनिवर्स, एक्चुअली कह रहा हूँ मैं, आपको वो चीज़ करवाने के लिए मदद करता है। आपके पास अपने आप आइडियाज आने लग जाते हैं कि मैं ये चीज़ कैसे कर सकता हूँ। आपका दिमाग भी, जब आप अपना बिलीफ सिस्टम बना लेते हो ना, तो आपका दिमाग भी आपके लिए काम करने लग जाता है कि कैसे ये करना है, कैसे ये करना है। आपने कहा कि मुझे इस साल के अंदर, अ, 10 करोड़ रुपए की सेल करनी है, एग्जाम्पल के लिए। मैं आपके कईयों के लिए रियलिस्टिक टारगेट है, कईयों के लिए अनरियलिस्टिक टारगेट है, पर मान के चलते हैं आपने कहा मेरे को 10 करोड़ की सेल चाहिए। अब आपने अपने दिमाग में बना लिया इसको, रोज आप सोच रहे हो, अपनी कंसंट्रेशन लगा रखी है, बिलीफ सिस्टम से मान लिया कि मैं कर दूंगा, मेहनत भी करनी है। अगेन सारे लॉज का लॉजिक समझाने का यही है कि सबके सब साथ में काम करते हैं। अगर लॉ ऑफ कॉम्पनसेशन कहता है अगर आप काम नहीं करोगे तो रिजल्ट नहीं आएगा, तो काम तो करना ही है। आपको क्या होगा, जब आप बहुत ज़्यादा सोचोगे किसी चीज़ के बारे में और पॉजिटिव सोचोगे तो आपका दिमाग भी आपको 10 आइडियाज़ देगा और एक मिरेकल चीज़ होगी जो आपने कभी नहीं सोची होगी। ये Sales के लिए नहीं बता रहा, ये जो लॉज है ये जिंदगी में भी काम आएगी। आखिरी लॉ है लॉ ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस, मतलब आप अंदर से जैसे हो वैसे ही आप बाहर से रहने वाले हो। अगर आप अंदर से गुस्से में हो तो बाहर से भी आप गुस्से में ही दिखाई दोगे और आपका पूरा जो दुनिया है वो सब गुस्से वाली दिखाई देने वाली है। तो लॉ वो नहीं है न्यूटन का लॉ कि अगर आप किसी को मुक्का मारोगे तो आपको वापसी मुक्का पड़ने वाला है, यही है रियलिटी। तो आपको ये भी चीज़ समझनी पड़ेगी कि अगर आप किसी को पॉजिटिव इमोशन दोगे, किसी की Customer के पास में गए और उसको स्माइल से किया, तो अगर उसके नेगेटिव इमोशन भी होंगे और आपके बहुत पॉजिटिव इमोशन होंगे तो क्या पता आप उसके नेगेटिव इमोशंस को सप्रेस कर पाओ। पर अगर आप भी नेगेटिव हो वो भी नेगेटिव है तो लड़ाई भी हो सकती है। तो चलिए अब Sales प्रोसेस के ऊपर आते हैं। एकदम मैं मान के चलता हूँ ये mindset वाले लॉजिक जो मैंने आपको समझाए हैं, आप इनको कहीं पर लिख के रखोगे और डेली इसको प्रैक्टिस में लाओगे, क्योंकि ये mindset प्रॉब्लम को आपको सबसे पहले सॉल्व करना है एक अच्छा सेल्समैन बनना चाहते हो तो। तो अब मेन प्रोसेस के ऊपर आते हैं, वो है Prospecting. Prospecting का मतलब क्या है? आपको कस्टमर्स को ढूंढना है जो पोटेंशियली आपका प्रोडक्ट ले सकते हैं। अब ये एक बहुत ही ट्रिकी और मैं कहूँगा बहुत ही आसान प्रोसेस भी है। अगर आप चाहो तो बहुत सारी डायरेक्टरी साइट्स है, business साइट्स है, आप वहां पे जाओ, वहां से निकाल लो। आपको मैन्युफैक्चरर चाहिए, आप सर्च मारो dash manufacturer in dash location, आपके पास में बहुत सारी साइट्स आएगी, डायरेक्टरी साइट्स होगी, वहां से सबको इंडिपेंडेंटली कॉपी मार के एक लिस्ट बना के रख लो। Prospecting का मतलब बेसिकली लिस्टिंग ही तो है। यहाँ पे आप कॉल नहीं कर रहे हो, यहाँ पे आप एक लिस्ट बना रहे हो कि यार ये ये मेरे पोटेंशियल Customer है, ये इनका नंबर है, ये इनकी ईमेल आईडी है, ये फलाना ढिमकाना है। अगर किसी इंडस्ट्री के अंदर डायरेक्टरी नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, आप सर्च मारो गूगल के ऊपर डायरेक्टली, लोकल रिजल्ट के ऊपर जाओ, वहां पे गूगल मैप business वाले रिजल्ट्स मिल जाएंगे, वहां से उठा लो। या फिर ये भी हो सकता है ऑनलाइन डायरेक्टरी ना हो, ऑफलाइन डायरेक्टरी हो। बहुत सारे business की ऑफलाइन डायरेक्टरी भी तो होती है, बुक टाइप की जो आती है वो आपको खरीदनी पड़ेगी, आप खरीद लो, वहां पे आपको सारे नंबर सब कुछ मिल जाएगा। अगला तरीका है ऑनलाइन marketing, मतलब आप अपनी खुद की वेबसाइट बनाओ और आपको Customer ढूंढ के आपके पास में आ रहे हैं, मतलब आपके अपने आप प्रोस्पेक्ट्स आपके पास में आ रहे हैं। यहाँ पे आपको लोगों के पास नहीं जाना पड़ा, लोग आपके पास आ रहे हैं। तो इसकी एक एडवांटेज है बाकी प्रोसेस के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो। अगर आप किसी के पास जाते हो तो वो आपको कंट्रोल कर सकता है, पर अगर कोई आपके पास आता है तो आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। अगर वो आपके पास आ रहा है दिस मीन्स उसको ज़रूरत है। अगर आप उसके पास जा रहे हो मतलब आप बता रहे हो भाई मुझे तेरी ज़रूरत है। एक तरीका और है जो मैंने अपने करियर की स्टार्टिंग में किया था, वो था फेस टू फेस विजिट्स। हम क्या करते थे, फैक्ट्रीज जाते थे, मतलब हमारा केमिकल का काम था, हम फैक्ट्री जाते थे, वहाँ पर सबसे मिल के आते थे। तो face to face visit is good, पर अगर आप नॉर्मल टिकट साइज के प्रोडक्ट बेच रहे हो तो उसके लिए सही नहीं है। बहुत अच्छा है ट्रस्ट गेन करने के लिए, पर कई बार क्या होता है कि आप पूरा दिन घूमते हो और आपको एक से दो बंदे ही मिल पाते हैं। अगला तरीका, बेस्ट तरीका जो मैं कर रहा हूँ अभी करेंटली, मैं ये video बना रहा हूँ और मैं लोगों को सिखा रहा हूँ, इससे मैं लोगों का ट्रस्ट गेन कर पा रहा हूँ और सबकॉन्शियसली मैं लोगों को बता रहा हूँ मेरी digital marketing एजेंसी है, मेरी वेबसाइट का लिंक ऊपर लिखा हुआ है। अगर किसी को भी कभी भी जरूरत पड़ेगी, किसी की जान पहचान वाले को भी जरूरत पड़ेगी, तो वो मुझे अपने आप रिकमेंड करके देगा। मैंने बताया था ना, Sales का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ट्रस्ट गेन करना। तो सोशल मीडिया का यूज करके ट्रस्ट गेन किया जा सकता है, जो कि 99% ऑफ मार्केटर्स यूज ही नहीं कर रहे हैं। मेरा मानना है कि अगर एक business को स्केल करना है नेक्स्ट लेवल, तो उसको अपनी sales strategy सोशल मीडिया पे भी बनानी चाहिए। अगला तरीका है ट्रेड फेयर्स। तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज के अंदर ट्रेड फेयर भी होते हैं, आप वहां पे अपना स्टॉल लगा सकते हैं या फिर आप वहां पे विजिट करके जिनके स्टॉल्स लगे हुए हैं उनसे जाके एक्सचेंज करके आ सकते हैं अपना नंबर। आपको दोनों चीज़ों के एडवांटेजेस मिल सकते हैं। अगर आप अपना स्टॉल लगाते हो थोड़ा कॉस्ट लगता है, अपना नहीं लगाते तो आप सीधा जाके मिल के आ सकते हैं। एक तरीका और है, वो है रेफरल। तो आप अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को कह सकते हैं कि अगर आपकी जान पहचान में कोई हो तो आप हमको रिकमेंड करो तो हमको बहुत अच्छा लगेगा। या क्या आप तीन लोगों का बताना चाहेंगे नाम और नंबर जो कि पोटेंशियली आपके नेटवर्क में है और हमसे सर्विस ले सकते हैं। अभी आपने लिस्ट बना ली है तो अब सबसे पहले इन लिस्ट को समझने की कोशिश करते हैं। एक अच्छा प्रोस्पेक्ट होता कौन है, क्योंकि सिंपल सी बात, अगर हमने लिस्ट बनाने लगे तो लिस्ट तो शायद हम एक लाख लोगों की बना देंगे। अगर हम एक लाख लोगों को अप्रोच करने लग गए फिर तो लंका लग जाने वाली है। तो स्टार्टिंग के अंदर हमको एक आइडल बंदे इकट्ठे करने हैं जो कि पोटेंशियली मेरे बहुत हाई लेवल पे है कन्वर्ट होने के। तो हो सकता है कि मुझे टॉप टेन, फिफ्टी, हंड्रेड लोगों को ही फाइनलाइज करना है। तो क्राइटेरिया क्या है, किस तरीके से मैं फाइनलाइज करूं? तो सबसे पहले तो मुझे ये समझना है कि एक्चुअली उसको मेरे प्रोडक्ट की जरूरत है भी या फिर नहीं है। अगर मैं उसको अपना प्रोडक्ट पिच मारने के लिए जाऊंगा तो क्या उसको ज़रूरत पड़ेगी भी या फिर नहीं पड़ेगी, क्या मैं जेन्युइनली इंपैक्ट क्रिएट कर पाऊंगा या फिर नहीं कर पाऊंगा। दूसरी चीज़, आपको उसका कॉस्ट बेनिफिट रेशियो चेक करना है। मतलब आप जितना उससे पैसा मांगने वाले हो, क्या वो उतना एक्चुअली पैसा दे भी सकता है? एग्जाम्पल के लिए मेरी digital marketing एजेंसी है, मान के चलते हैं मैं मंथली रिटर्न लेता हूँ एक लाख रुपए का, तो एक लाख रुपया तो मुझे मंथली देना ही देना है। एक लाख रुपए कोई मुझे दे रहा है तो कम से कम वो पाँच से सात दस लाख रुपए की ऐड चलाएगा, तो मतलब उसका मंथली बजट दस लाख रुपए का marketing का होना चाहिए। मतलब सालाना एक बीस एक करोड़ से ऊपर का उसका marketing स्पेंड होना चाहिए जो कि वो खर्च करना चाहता है। और ये एक मिनिमम लेवल पे लेके चल रहा हूँ। तो अगर इतना होना चाहिए तो कंपनी का अगर marketing रेशियो मान के चले, मैं अपने स्टैंडर्ड पे बता रहा हूँ, अब जिस भी इंडस्ट्री में आप होगे आप निकाल सकते हो अपने हिसाब से, तो मैं एक रेशियो मान के चलूँ तो आठ से नौ परसेंट marketing स्पेंड होता है एक कंपनी का लॉजिकली। तो मैं मान के चल रहा हूँ यहाँ पे जिन कंपनी का रेवेन्यू बारह से पंद्रह करोड़ के बीच में है, एटलीस्ट वही मेरी पोटेंशियल टारगेट ऑडियंस है। कहानी कहता हूँ तो मैंने यहीं से आधी अपनी शॉर्टलिस्ट कर ली लिस्ट को। एक चीज़ इसमें और भी आप कर सकते हो, आप उनकी हिस्ट्री चेक कर सकते हो कि क्या उन्होंने पहले से आपकी सर्विस या आपके टाइप की कोई सर्विस लेने की कोशिश करी है या फिर नहीं करी है। अगर करी है तो मैं अगेन ये थोड़ी सी बी टू बी क्लाइंट्स के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि Sales हम करने के लिए जा रहे हैं तो बी टू बी करने के लिए जा रहे हैं। डी टू सी करना आज के टाइम पे बहुत बेकार है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि डी टू सी अगर आपको Sales करनी है तो ऑनलाइन से अच्छा कोई रास्ता नहीं है। अगर आप एक एक प्रोडक्ट एक एक Customer को बेचना चाहते हो लो टिकट साइज़ का, तो बेटर तरीका यही है, मेरा मानना ये है। पर अगर आप हाई टिकट साइज एक Customer को भी बेचना चाहते हो तो आप इन प्रोसेस को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मेरे को क्या देखना है, जैसे मैं एग्जांपल के लिए मैं गाड़ी बेच रहा हूँ, तो अगर मैं गाड़ी बेच रहा हूँ तो मुझे जानना है क्या उसके पास गाड़ी है या फिर नहीं है। अगर गाड़ी है तो कौन सी गाड़ी है और उसका एक्सपीरियंस कैसा है, तो उससे इससे आइडिया मिलेगा कि Customer चीज़ों को अप्रिशिएट भी करता है या फिर नहीं करता है। एक चीज़ और है, ये हर इंडस्ट्री के लिए नहीं है, पर पिछले कुछ टाइम से हम इसको कंसिडर करके चल रहे हैं, वो ये है कि हम लिमिटेड क्लाइंट्स पकड़ रहे हैं, ज़बरदस्ती बहुत सारे नहीं पकड़ने, पर हम जो पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, हम कोशिश ये कर रहे हैं क्या जब हम मान के चल रहे हैं कि वो पैसा स्पेंड कर रहा है और वो कल को बहुत बड़ा बन रहा है, जब वो बड़ा बन रहा है तो क्या वो हमको और रेफरल ला के देगा? क्योंकि अगर असली business की बात करके चले वो रेफरल से बनता है, तो हमको वो रेफरल भी कंसिडर करके चलना है कि वहाँ से रेफरल भी आ जाए तो हमारा और प्रोसेस बढ़ सकता है। तो मान के चलता हूँ आपने Prospecting भी कर ली, क्वालिफाई भी कर लिया है लोगों को, अब आप नॉर्मल कॉल करके अपॉइंटमेंट सेट करने की कोशिश कर रहे हो कि आओ चलो मिलते हैं, मैं आपको समझता हूँ प्रॉब्लम क्या है और आपको सॉल्यूशन देने की कोशिश करता हूँ। तो अब इस प्रोसेस से जाने से पहले हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। वो क्या है, Customer नहीं जानता भाई आपको। Customer का सबसे पहले थॉट यही आने वाला है कि आप कौन, मैं आपसे क्यों प्रोडक्ट लूँ, आप मेरी मदद कैसे कर सकते हो, मैं आपसे ही क्यों लूँ, मेरे को अभी ज़रूरत नहीं है। तो ये जो प्रॉब्लम्स है, सबसे पहले आपके पास इन सारी चीज़ों के आंसर होने चाहिए। साथ में एक सेल्समैन को ये चीज़ भी समझनी पड़ेगी कि रिजेक्शंस आते हैं। स्टार्टिंग के अंदर आप 100 बंदों को अगर अप्रोच करोगे तो हो सकता है 2 से 3 लोग ही आपसे आगे बात करें। इस लेवल का बुरा रेशियो भी हो सकता है। ऑल्दो ये नंबर बहुत कम है, नॉर्मली अगर आप 100 को कॉल करते हो तो 20 से 30 लोग एग्री करते हैं बात करने के लिए आगे, पर मैं मान के चलता हूँ 2 से 3 तक भी नंबर जा सकता है, उससे कम भी जा सकता है। और यहाँ पे आपको अपना mindset बनाना पड़ेगा, ग्रोथ mindset, कि ठीक है प्रॉब्लम आ रही है, चलो और इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही होगी, चलो उसको और इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। एक चीज़ और, आपको अपने रेशियोज को ट्रैक करना पड़ेगा। अभी मैं क्या कह रहा हूँ कि 100 बंदों को कॉल करी, 3 ने आगे कहा, 10 ने आगे कहा, 15 ने आगे कहा, तो आपको ये नंबर्स ट्रैक करने हैं कि आपने कितनों को एक्चुअल कॉल करी है, उसमें से कितने लोगों ने क्या कहा, कितने लोगों ने क्या कहा, वो सब लिख के रखना है ताकि आपको over the period of time पता लगता रहे कि आप इंप्रूव भी कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो किस सेक्शन में आपको और इंप्रूवमेंट की जरूरत है, किसमें नहीं है। जब भी आप Sales करने के लिए जा रहे हैं, एक चीज़ और ध्यान देनी है, वो ये है कि आपका टाइम लिमिटेड है। आप सबके पास में अनलिमिटेड टाइम स्पेंड नहीं कर सकते क्योंकि टाइम इज़ अ मनी। अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कोई आपको तीस हज़ार रुपये की या पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी देता है और आप 25 दिन ही काम करते हैं, मतलब आप एक हज़ार रुपया रोज का ले रहे हैं और आप दिन के अंदर एक ही मीटिंग करके आ रहे हो, तो एक हज़ार रुपये की एक मीटिंग क्या वर्थफुल है या फिर नहीं है, ये आपको अपने आप से सोचना पड़ेगा। और अगर आप कहते हो मेरा खुद का business है, तो यहाँ पे आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकाल सकते हो कि अगर मैं कहीं पे नौकरी करता तो मैं कितने रुपए अर्न कर सकता था। अगर मैं पच्चीस हज़ार रुपये अर्न कर सकता था तो अगेन मेरी एक मीटिंग की कॉस्ट इज 1000 रुपीज़। और यहाँ पे अभी हमने कॉस्ट इंक्लूड नहीं करी है। आप मीटिंग में जा रहे हो, ट्रैवल कॉस्ट आ रही है, आप खाने की कॉस्ट ले रहे हो और बहुत सारी ऊपर ओवरहेड कॉस्ट आ रही है, उसको तो कंसिडर करके ही नहीं चल रहा हूँ मैं। एक प्रो टिप देना चाहूँगा, जब भी आप कभी किसी के साथ सेल करते हैं तो आपको एक्साइटमेंट रखनी है कि मैं Sales करने के लिए जा रहा हूँ। ये मत करना, देखो सिंपल सी बात, मैंने बोला रिजेक्शंस आएगी, रिजेक्शन से सीख के आगे बढ़ना है। पर ये मत करना कि यार मैंने फ़ोन मिलाया मना कर दिया, फ़ोन मिलाया मना कर दिया, 10 को कॉल मिलाई दसों ने मना कर दिया, अब मैं 11वें के टाइम पे, अ, इमोशनली डैमेज हो चुका हूँ, तो मैं, अ, बात कर रहा हूँ, हेलो सर क्या हाल है सर, सर मैं यहाँ से बोल रहा था। तो अगर आपका ये mindset यहाँ जा रहा है तो दिस मीन्स यू आर, मतलब आप Sales मत करो। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया mindset बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है Sales की, बहुत ज़्यादा। तो अगर आपका mindset खराब होगा तो Sales तो भूल जाओ, कभी ज़िंदगी में कर पाओगे। तो mindset सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको हमेशा थ्रू आउट याद रखना है। अब आपने Customer को शॉर्टलिस्ट कर लिया, अपॉइंटमेंट सेट कर लिया, अब आप मीटिंग के लिए जा रहे हो Customer से मिलने के लिए। पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, पहले 30 सेकंड के अंदर ही Customer डिसाइड कर लेगा वो आपसे प्रोडक्ट लेना भी चाहता है या फिर नहीं लेना चाहता। तो पहले 30 सेकंड में आपको उसका ट्रस्ट गेन करना है। अब कैसे कर सकते हैं? मेरी video दिखा के? <laughs> ऐसा नहीं होगा ना। तो कैसे कर सकते हो उसका ट्रस्ट गेन?
अपनी अपीयरेंस से। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप दिखाई कैसे देते हो। अगर आप शर्ट पहन के गए हो, ऊपर के दो बटन खुले हुए हैं, आपने चैन पहन रखी है, वो चैन दिखाई दे रही है, आपके बाल ऐसे लंबे मेरी तरह है या फिर मेरे से भी लंबे और ग्रूम्ड नहीं है, मतलब ऐसे टेढ़े मेढ़े से निकल रहे हैं, उसके बाद में आप स्मेल मार रहे हो या फिर आप ऐसी आपसे अपीयरेंस आ रही है कि यार ये बंदा प्रेजेंटेबल नहीं है, उसी टाइम मान के चलो आप गए, आपकी सेल नहीं होने वाली। मैंने बहुत बार देखा है कि बहुत सारे सेल्समैन बी टू बी के अंदर आते हैं और वो बेचारे अपने टारगेट्स अचीव करने के लिए दिन में इतनी मीटिंग्स करते हैं तो उनका हाल बुरा हो जाता है, थक जाते हैं, सीधी सी बात। पर वो जैसे ही मिलने के लिए आते हैं तो भाई भपका मार रहे होते हैं, क्योंकि वो पसीना पसीना हो चुके होते हैं मार्केट के अंदर घूम घूम के। ये ये मार के रखो अच्छी क्वालिटी का, मतलब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ चार पाँच हज़ार रुपये वाले जो परफ्यूम्स आते हैं वो उस लेवल का परफ्यूम यूज़ करना है, सस्ते वाले नहीं करने। अब आप बोलोगे इतना पैसा नहीं है तो इत्र ले लो, आजकल चार सौ पाँच सौ रुपये की छोटी इत्र की बोतल आती है, वो यूज़ करो। आपको लॉन्ग लास्टिंग चाहिए और आपको स्वेट प्रूफ सॉल्यूशन भी चाहिए, मतलब पसीने वसीने नहीं आने चाहिए, शर्ट भीगी नहीं होनी चाहिए पसीने की। आपका जो भी फर्स्ट इंप्रेशन पड़ने वाला है वो आपकी क्लोथिंग अपीयरेंस से पड़ने वाला है, तो अपने कपड़ों के ऊपर आपको बहुत ध्यान देना है। अब कपड़ों का मैं एक रिकमेंडेशन देना चाहूँगा। अगेन मैं रिकमेंडेशन के लिए सही बंदा नहीं हूँ कि मैं टी शर्ट पहन रखी है, मेरी टोनैलिटी ऐसी है, क्योंकि मैंने अलग टाइप की ऑडियंस को समझा है। पर मेरा मानना है कि अगर आप शर्ट्स कोट पहन के जाते हो किसी के सामने तो एक अपील अलग करते हो आप। फ्यूचर के अंदर आने वाले जल्दी ही टाइम के अंदर, क्योंकि मैं अपनी लुक के ऊपर काम कर रहा हूँ, जल्दी लुक चेंज करने के बाद मैं भी आपको सूट कोट में दिखाई दूंगा, क्योंकि जब मैंने यूट्यूब शुरू किया था तो मैंने डिसाइड किया था कि मैं अब किसी का भाई बनना चाहता हूँ, बड़ा भाई बनना चाहता हूँ, उनके दिमाग में बड़े भाई वाली इमेज आए। पर अब मेरी उम्र बढ़ गई है, मैं तीस से ऊपर का हो गया हूँ, तो अब मैं बड़ा भाई हो गया, अब बड़ा भाई भी तो कोट पहन सकता है ना, तो अब बड़ा भाई कोट पहनने लगेगा बहुत ही जल्दी। तो आपके जो कपड़े हैं ना वो आपको टॉप परफॉर्मर दिखाना चाहिए। मतलब अगर आप शर्ट्स पहन रहे हो, कोट पहन रहे हो, वो एकदम अच्छे लगने चाहिए। मतलब ये मैं ये नहीं कह रहा कि आप पालिका बाजार से जाके अरमानी की कॉपी ले और यहाँ पे अरमानी का लोगो लगाओ और आप टशन मार रहे हो। सिंपल सी बात, अच्छी क्वालिटी की शर्ट पहननी है, ये लोगो वोगो छोड़ दो, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप शर्ट पहन रहे हो तो आपके कॉलर्स एकदम टाइट होने चाहिए, वॉश आउट नहीं होने चाहिए। अगर आप ऊपर कोट पहन के जा रहे हो तो वो कोट साफ होना चाहिए। जैसे कभी आप लॉयर से मिलते हो या कोर्ट के अंदर कभी जाओगे तो वहाँ पे आप देखोगे उनका प्रॉपर अटायर होता है, पिक्चरों में देखा होगा आपने, वो प्रॉपर कपड़ों के अंदर होते हैं। तो वैसे ही एक सेल्समैन का अटायर होना चाहिए। अगली चीज़ है आपकी एक्सेसरीज। एक्सेसरीज इंक्लूड अंगूठी, कड़ा, घड़ी, ये सारी की सारी चीज़ें, ये भी एक इम्पैक्ट क्रिएट करती है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप गोल्ड की चेन पहन के चले जाओ, अंगूठियाँ पहन के चले जाओ, एप्पल की वॉच पहन के चले जाओ दिखाने के लिए, टशन मारने के लिए, पर अगर आप कुछ चीज़ें एसेसरीज को अपनी सिचुएशन के हिसाब से एप्ट रखते हो तो उससे इम्पैक्ट पड़ता है। मेरा मानना है कि एक्सेसरीज का मतलब ये नहीं है कि आप किसी की शादी में गए हो और रात की शादी है और आप काला चश्मा पहन के चले गए हो। वो मतलब उससे आपकी अपील नेगेटिव जाने वाली है। आपको लग रहा है कि बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हो, पर एक्चुअली जो शेड्स होते हैं वो नाम से ही पता लग रहा है शेड्स के लिए है। जब धूप बहुत ज़्यादा तेज पड़ रही है उसके लिए है, ना कि इन चीज़ों के लिए। मैंने कई लोगों को देखा है वो कोट के ऊपर ब्रॉच फ्रॉच लगा रखे होते हैं और वो नॉर्मल बंदे हैं, मतलब घूम रहे हैं ब्रॉच लगा के, और वो ब्रॉच देख के समझ में आ रहा है कि थोड़ा नक-, नकली क्वालिटी का है। तो अगेन इससे इमेज अच्छी नहीं बनती है। जितना सिंपल रह सको उतना सिंपल रहने की कोशिश करनी है, अपने आप को चटक नहीं बनाना है। अब यहाँ पे उल्टा भी हो सकता है, आप ऐसा प्रोडक्ट बेचने के लिए जा रहे हो जहाँ पे आपके कस्टमर्स को चटक ही बंदा चाहिए। <laughs> अगर आप, अ, किसी को, अ, अपैरल्स बेचने के लिए जा रहे हो जो कि बहुत ट्रेंडी है, तो आप भी ट्रेंडी दिखने चाहिए। अगली चीज़ है ग्रूमिंग। ग्रूमिंग मीन्स बहुत सारे लोग इसको गलत लेके चलते हैं, बाल नहीं बढ़ा सकते, दाढ़ी नहीं बढ़ा सकते, ऐसा कोई लॉजिक नहीं है। सिंपल सी बात, दाढ़ी बढ़ा है तो बढ़ाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पर ग्रूम्ड होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए, नीचे से क्लीन होनी चाहिए। अगर हम बालों की बात करके चले तो बाल ग्रूम्ड होने चाहिए, ज़बरदस्ती बढ़ा रहे हो या छोटे रख रहे हो कोई मैटर नहीं करता है। तो यही रीज़न है ग्रूमिंग का टाइम बचाने के लिए आपको बहुत सारे सेल्समैन छोटे बालों में दिखाई देंगे, क्लीन शेप के अंदर दिखाई देंगे, क्योंकि उसमें उतनी टेंशन नहीं लेनी पड़ती। उठाओ, रेजर मारो और क्लीन रहो। पर अगर आप दाढ़ी रखना भी चाहते हो तो आप रख सकते हो, पर ग्रूम्ड रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं लड़कियों को भी इंक्लूड करना चाहूँगा। लड़कियों के साथ मैंने देखा है कि वो, अ, बहुत ज़्यादा अपने बालों के ऊपर डू कर लेती है, क्योंकि, अ, जब मैं marketing हेड था तो मेरे साथ में कई Sales वाले जाते थे, तो मैंने कई बार देखा है कि वो ओवरडू बाल को करके आते थे। या लोग जब आपसे बात करते हैं आपकी शक्ल देखते हैं, आपकी आंखें देखते हैं, ना कि आपके बाल देखते हैं। तो अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टिंग हो गए तो उसकी वजह से अटेंशन चली जाती है। अगली चीज़ है आपका पॉस्चर, आप कैसे खड़े हो रहे हो, आप कैसे बैठ रहे हो। अगर मैं आपसे ऐसे बात कर रहा होता, हाय गाइस आज मैं आपको Sales सिखाने वाला हूँ, तो आपको लग रहा है थका हुआ आदमी है। और अगर मैं आपको ऐसे ऐसे हो जाता हूँ, हाँ भाई आज मैं आपको बताऊंगा Sales के बारे में क्या चल रहा है, तो यहाँ से अलग टोन आ रही है। पर मैंने क्या किया, मैंने अपने आप को मीडियम टोन में रखा, मैंने अपनी कमर को सीधा रखा है। जब भी मैं चल रहा हूँ तो मैं सीधा चल रहा हूँ, मैं ऐसे ऐसे नहीं चल रहा हूँ और मैं चौड़ा के भी नहीं चल रहा, मैं नॉर्मल चल रहा हूँ, ठीक है। तो आपको अपनी वॉक को, अपने सिटिंग पॉस्चर्स को भी मास्टर करना पड़ेगा over the period of time. तभी मैंने बोला कि एक अच्छा सेल्समैन को फिजिकली, मेंटली और इमोशनली फिट होना चाहिए। तो फिजिकली फिट हो गए तभी आप सीधे बैठ पाओगे लंबे टाइम के लिए। कमर में दिक्कत होगी तो ज़्यादा लंबे टाइम के लिए शायद सीधा ना बैठ पाओ। अगली चीज़ है आपका ऑफिस। तो मैं अपनी बात करके चलता हूँ, ये मेरी लर्निंग है। तो जब मैंने अपना digital marketing का काम शुरू किया था तो हम ऑनलाइन ही कर रहे थे, इंटरनेशनल क्लाइंट्स थे, तो हमारे पास में कोई बाहर से तो आता नहीं था, तो मेरे का ऑफिस में फ़र्क पड़ता ही नहीं। तो जो करंट मेरा ऑफिस है ये हमारा युगन केमिकल का ऑफिस था। तो ये एक ऐसी जगह पे सिचुएट करता है जहाँ पे ट्रांसपोर्ट नगर पास पड़ता है और जहाँ पे फैक्ट्रीज है वो पास पड़ती है। तो दोनों के बीच की जगह है और हाईवे की, मतलब मेन रोड की जगह है। तो ट्रक व्रक यहीं से आगे यहीं से माल जा सकता था। तो यहाँ पे हमने अपना ऑफिस बना रखा था, तो यहीं पे मैंने अपना ऑफिस digital marketing का बना लिया। पर जैसे टाइम बीता तो मैंने देखा कस्टमर्स यहाँ पे भी आने लग गए, अब कुछ अच्छे अच्छे क्लाइंट्स यहाँ पे आ रहे हैं, तो ये जगह उस लेवल की नहीं है। तो उसकी वजह से क्या होता है, आप काम कितना अच्छा करके दो पर ऑफिस उस लेवल का नहीं दिखता, तो इम्पैक्ट उस लेवल का नहीं पड़ता है। पर अगेन अगर Customer आपके ऑफिस में आ रहा है तब इसकी ज़रूरत है। अगेन आपको उस लेवल का ऑफिस बनाना है जिस लेवल का आप काम करके दे रहे हो। ये नहीं करना है कि भाई अपने कपड़ों की दुकान की तरह आप अपना आप Sales का ऑफिस खोल के बैठे हो, कुछ भी रेगुलर ऑफिस आपका, और आपने कपड़ों की दुकान की तरह चटक बना दिया, लाइटें लगी पड़ी, एकदम चमक मार रहा है। जरूरत नहीं है, आपको उस लेवल की चीज़ लेके जानी है जिसकी आपको एक्चुअल जरूरत है। इसी के अंदर अगली चीज़ है आपकी वोकैबुलरी और इंटोनेशन। आपको अपने बोलने के तरीके को अपने Customer के हिसाब से ढालना पड़ेगा। तो जैसे मैं अपनी बात करके चलूँ तो मैंने क्या कहा, मैं लोगों का बड़ा भाई बनना चाहता हूँ, तो बड़ा भाई बनना चाहता हूँ तो मैंने अपनी टोन, बोलने के वर्ड्स सब बदल दिया, सब बदल दिया मैंने over the period of time. Starting में मैं कह रहा हूँ marketing हेड था, तो जब मैं मीटिंग के लिए जाता था मैं भी शर्ट टाई कोट पहन के जाता था, तो मेरे को आदत थी। जब मैंने यूट्यूब शुरू किया स्टार्टिंग के अंदर मैं शर्ट्स में था, फिर धीरे धीरे मैं टी शर्ट्स में स्विच होता चला गया। क्यों? क्योंकि मुझे समझ में आया कि मुझे किसी का भाई बनना है तो मुझे उन्हीं के जैसा दिखना पड़ेगा, उन्हीं के जैसा बोलना पड़ेगा। तो मेरे आप टोन देखोगे, भाई भाई समझा रहा हूँ तेरे को, भाई बात समझ मेरी। तो ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये आपको लगता है कि मैं आपसे डायरेक्टली बात कर रहा हूँ। तो ये over the period of time मैंने इस चीज़ को मास्टर किया है, तो आप भी इस चीज़ को मास्टर कर सकते हो। दूसरी इसी के अंदर चीज़ आ रही है इंटोनेशन, मतलब आपके बोलने की स्पीड्स। मतलब अगर आप देखोगे स्पीड्स, ये जो मैंने किया, हाई किया, पॉजेज लेके आया, जहाँ पे मैं इंपैक्ट डालना चाहता हूँ, सीधा सा लॉजिक है, जिस भी बात पे मैं इंपैक्ट डालना चाहता हूँ वहाँ पे मैं उसको लाउड बोलूँगा, जहाँ पे मैं इंपैक्ट नहीं डालना चाहता वहाँ पे मैं उसको नॉर्मल तरीके से बोलूँगा, तो उससे इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। पर अगर मैं इंपैक्ट डालना चाहता हूँ तो मैं ऐसे तरीके से इंपैक्ट डाल सकता हूँ, और अगर मैं चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालूँ तो मैं वो इस तरीके से भी कर सकता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके की ये पूरी पूरी चीज़ है। अगर सिर्फ मैंने आवाज़ को ऊपर नीचे किया है, सिमिलरली मैं अपनी बोलने की स्पीड को भी मॉड्यूलेट कर सकता हूँ। अगर मैं किसी चीज़ को बहुत तेज़ बोलने की कोशिश करता हूँ, बहुत ज़्यादा तेज़ी से समझाने की कोशिश करता हूँ, तो मतलब मैं इस चीज़ को एलिमिनेट करना चाहता हूँ। Mutual funds are subjected to marketed, please read the document, वो पहले चल, चलता था, बहुत फास्ट होता था।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.
वो क्या होता था, वो चाहते थे कि आप उसको इग्नोर कर दो। गवर्नमेंट ने कह रखा था कि बहुत ज़रूरी है आपको ये दिखाना है, पर उन्होंने कहा इग्नोर करवाओ, तो इग्नोर करने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने कहा कि इसको फास्ट कर दो, पर आज के टाइम पे उसको स्लो कर दिया गया क्योंकि गवर्नमेंट ने इस चीज़ को पकड़ लिया। तो अब मान के चलते हैं आप Customer के पास जाने के लिए तैयार हो चुके हैं, अब आप Customer को बात करने वाले हैं, और बात में बोलोगे क्या, प्रेजेंटेशन में क्या दिखाओगे, क्या प्रोसेस होना चाहिए प्रेजेंटेशन का, उस चीज़ को समझते हैं। तो अगला पार्ट हमारा यही है प्रेजेंटेशन का। तो सबसे पहली चीज़ है आपको प्रेजेंटेशन का एक स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा। सबसे पहले आपको ट्रस्ट गेन करना है आपकी अपीयरेंस से, आपके बोलने के तरीके से, आपके चलने के तरीके से, तो एक लेवल का आपने ट्रस्ट गेन कर लिया है। उसके बाद आपको उसकी प्रॉब्लम को समझना है Customer की, उसके क्वेश्चंस पूछने हैं, ओपन एंडेड क्वेश्चंस कि आपको क्या लगता है इस बारे में, आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर रहे हो, मैं जानना चाहूँगा कि आप ये चीज़ कैसे करते हैं। तो मैं ये नहीं बता रहा कि आप इसको ऐसे करते हैं ना, नहीं, येस नो वाला नहीं छोड़ रहा, आप इसको कैसे करते हैं, तो उसको बोलने का मौका दे रहा हूँ। जितना उसको बोलने का मौका दूँ उतना ज़्यादा अच्छा है, अ, मेरा मानना ऐसा है। अब उसके बाद में मैं उसको सॉल्यूशन दे रहा हूँ कि देखो आपकी प्रॉब्लम है ना, मुझे लगता है आप इसको इस तरीके से करोगे तो बेटर सॉल्व हो सकती है। जरूरी नहीं है कि जो सॉल्यूशन मैं बता रहा हूँ उसमें मेरा प्रोडक्ट ही हो, पर एज अ Sales अगर हम Sales चाहते हैं तो हमको कोशिश करनी है कि अपना प्रोडक्ट भी उसी के अंदर पिच करें कि देखो अगर आप चाहो तो ये भी ले सकते हो, ये हमारा प्रोडक्ट है, हम इसके लिए ऐसे ऐसा ऑफर करते हैं। वीडियो की स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि आपको स्ट्रैटेजिक रहना है। अब स्ट्रैटेजिक को समझने की कोशिश करते हैं। अब आप Customer के पास मिलने के लिए जाने वाले हो, तो आपने कपड़े तो पहन लिए, अब आप जाओगे उससे बात करने के लिए तो क्या बोलोगे? Hi sir, this is Sahil from Lapaas. वो कहेगा तो क्या करूँ मैं, ऐसे ही होगा ना। या फिर मान के चलते हैं कि हमने मीटिंग फाइनलाइज कर रखी थी, तो वो बेसिकली हमको जानता है, तो हमको बिठाएगा, चाय पिलाएगा, वो ये नहीं करेगा चलो निकलो, ठीक है। वो हमको बिठाएगा, सर बैठिए, पाँच मिनट बैठिए, मैं आपको टाइम देता हूँ। आप उसके साथ बैठोगे, आप बोलोगे hi sir, this is Sahil from Lapaas, ये मेरा विजिटिंग कार्ड है। तो आपने कार्ड दिया, आपने अपीयरेंस दिखाई, तो एक लेवल का ट्रस्ट गेन किया। अब Customer के दिमाग में कुछ थॉट्स चल रहे हैं, आपको उसको पहले से एनालाइज करने की कोशिश करनी है कि मैं आपको क्यों सुनूं, आपको सुन के मुझे क्या मिलेगा, आप ऑफर क्या करते हो, कितने रुपए लोगे, कैसे मैं आपका प्रोडक्ट ले सकता हूं, मैं आप पे ट्रस्ट क्यों करूं, ये सारे के सारे क्वेश्चन उसके दिमाग में चल रहे हैं। तो यहाँ पे आपको स्ट्रेटेजिकली पहले से ही प्लान करके जाना है। एक मैं इसको कहता हूँ Sales चार्ट। तो आपको एक Sales चार्ट बनाना है कि अगर मैं Customer के पास जाऊंगा, मैं उसको पहले ये क्वेश्चन बोलूंगा, उसके बाद वो मुझे ये जवाब दे सकता है, ये जवाब दे सकता है, ये जवाब दे सकता है। अगर वो ये जवाब देगा तो मैं उसको ये जवाब दूंगा। अब वो उसका रिप्लाई ये कर सकता है, ये कर सकता है, ये कर सकता है। तो आपको एक पूरा फ्लो चार्ट बनाना है और जितने लोगों से आप मिलते चले जाओगे आपको पता लगेगा आपके पास में इस चार्ट के अंदर और चीज़ें ऐड होती चली जाएगी। पर जैसे ही आप 20 से 25 30 लोगों से मिलोगे तो आपको पता लगेगा पूरी Sales इसी चार्ट से हो रही है। अगर हम बड़ी कंपनीज की बात करके चले तो वहां पे ये Sales चार्ट बना के उनको दिया जाता है। आपको कई बार कॉल, कॉल करके लोग बोलते हैं ना, hi sir, this is Sahil from ICICI bank, आपके लिए कार्ड निकला है जिसके अंदर ये है, वो है, वो है, वो है, वो है। तो आप जानना चाहेंगे इस बारे में, ये जो बोल रहा है ना, ये वो Sales चार्ट पड़ा हुआ है उसके सामने। आप जो भी बोल रहे हो उसके Sales चार्ट में दिखाई दे रहा है क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। तो अगर अपने को ये चार्ट बनाना है तो Customer को समझना जरूरी है। तो मेजरली अगर कस्टमर्स को हम बांटने की कोशिश करें तो Customer चार तरीके के होते हैं। एक होता है रिलेटर। रिलेटर मतलब क्या होता है कि वो चाहता है आपका प्रोडक्ट लेना पर उसको टाइम चाहिए, वो इंस्टेंटली डिसीजन नहीं ले सकता, उसको और लोगों से भी पूछना पड़ता है। डिसीजन मेकर वो है, उसके हाथ में पावर है, पर वो और लोगों से भी सजेशन लेके आगे स्टेप लेता है। तो ये साइकोलॉजी है बंदे की, तो मतलब ये गलत सही नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्रोडक्ट नहीं लेगा या ले सकता है, पर आपको मान के चलना है कि Customer इस टाइप का भी हो सकता है। तो आपको जो मैं Sales चार्ट की बात बता रहा हूँ, तो आप ये भी रियलाइज करोगे कि जो रिलेटर्स हो गए वो इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा पूछेंगे। अगले होते हैं सोशलाइजर। सोशलाइजर नाम से पता लग रहा है उनको सोसाइटी का बहुत ज़्यादा होता है। उनको ये चाहिए कि इस प्रोडक्ट से मेरी सोसाइटी में दबदबा कैसे बनेगा, आप कैसे इंपैक्ट लाने में मेरी हेल्प करने वाले हो। मतलब ओवरऑल जो उनका mindset होता है वो ये होता है कि मुझे इससे टशन कैसे मिलेगा, तो वो टशन वाले लोग होते हैं। तो आपको ये बताना है कि आपका प्रोडक्ट उनको वो टशन कैसे ऐड कर सकता है। अब मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें इमोशनल ट्रिगर्स है। लॉजिकल तो करना ही है, ये सीधी सी बात नहीं करनी कि अपना प्रोडक्ट का डेमो नहीं देना, आपको सीधा कहना सर मैं आईफोन 14 बेच रहा हूँ, बहुत टशन है, ले लो, ये नहीं करना है। <laughs> हमको क्या करना है, हमको बताना है सर ये मेरा आईफोन 14 है, इसमें ये स्पेसिफिकेशन है, इसमें ये ये आपकी ये मदद कर सकता है और ये आपको आपकी कम्युनिटी में स्टैंड आउट करने में हेल्प करेगा, क्योंकि ये फोन बहुत सारे लोग लेके नहीं घूमते। अगले है एनालाइजर। अब नाम से समझ में आ रहा है एनालाइजर मतलब वो एनालाइज करना पसंद करते हैं, चीज़ों को समझना कोशिश करते हैं। तो मतलब वो आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछेंगे। तो अभी जो हमने लॉजिकल रीजनिंग वाली बात करके चली ना, तो वो आपसे लॉजिकल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछेंगे। तो इसके लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है प्रोडक्ट नॉलेज। तो अ, मैंने एक Sales सीरीज बनाई थी बहुत टाइम पहले, उसके अंदर पूरा हर चीज़ इन डेप्थ समझाई थी स्टेप बाय स्टेप। ये एक मिनी कोर्स है, वो एक लंबा कोर्स है, मतलब अलग-अलग वीडियोस है, उसमें वो स्टेप बाय स्टेप चलना है। यहाँ पे आप इकट्ठी देख के इस video को बार-बार मल्टीपल बार देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाई थी। तो ये हमारा एक नया इनिशिएटिव है सीरीज, जहाँ पे हम मिनी कोर्सेज निकालेंगे। तो हम एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जहाँ पे, अ, हम एक तरह का फ्री कोर्स निकाल रहे हैं, पर यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि अगर आपको एक कोर्स अच्छा लगा है तो आप नीचे thanks के अंदर हमको कुछ पैसे दे सकते हैं। तो मतलब आपको फ्री में लेना है आप फ्री में लो, पर अगर आप कुछ पैसे देना चाहते हो तो आप पैसे भी दे सकते हो, अगर आपको कोई वैल्यू ऐड करता है तो। तो मैं देखूंगा over the period of time ऐसे मिनी कोर्सेज बना के, क्या पता फ्री के अंदर भी हमारे पास में अच्छा आरओआई आने लग जाए और मुझे कभी पेड कोर्स निकालना ही ना पड़े। तो ये जो अभी आपने मेरा mindset देखा ना, ये एक एनालाइजर का mindset है। मैं हमेशा नंबर्स वाला बंदा हूँ, मुझे हर चीज़ डिटेल में घुसनी है, मतलब मैं हर चीज़ को बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल इन डेप्थ सोचने की कोशिश करता हूँ। कोई सही चीज़ नहीं है, कोई ये गलत चीज़ नहीं है। मेरे जैसे लोग, अ, डिसीजन मेकिंग को कई बार स्लो करते हैं, कई बार हम, अ, जरूरत नहीं होती उतना सोचने की, ओवर एनालाइज कर दिया जाता है चीज़ों को। तो अगेन ये एक mindset है जो आपको समझना पड़ेगा Customer का। अगले होते हैं डिक्टेटर। डिक्टेटर नाम से समझ में आ रहा है, ये डिक्टेट करना चाहते हैं आपके Sales process को पूरा पूरा। ये चाहते हैं कैसे मदद करोगे मेरी, बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। बेसिकली इनको फैक्ट्स नंबर चाहिए, इनको इन डिटेल में नहीं घुसना, लॉजिकल नहीं घुसना इनको, ना इनको टशन मारना है। इनको ये चाहिए भाई मैं इतने रुपए दूंगा, मुझे कितने रुपए कमा के दोगे, बात खत्म, मुझे इतना मत घुसाओ इस चीज़ के अंदर। अगर आपने इनको ज़्यादा कहानी पे ली, ज़्यादा प्रोडक्ट के बारे में समझाने लग गए जिसकी जरूरत ही नहीं है, तो ये इंपेशेंट हो जाते हैं और एट लास्ट आपका प्रोडक्ट नहीं लेके जाते हैं।
तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि कुछ Customer इस टाइप के भी आते हैं। तो मैंने क्या देखा है, लोग क्या कोशिश करते हैं, लोगों का एक प्रोसेस मास्टर हो चुका होता है Sales के अंदर, वो अपने हर Customer को एक ही Sales process की पिच मार रहे होते हैं। वो समझते हैं हर बंदा एनालाइजर है, चलो उसको बेचने की कोशिश करो, सर आप ये देखो, आप इसके अंदर ये देखो। भाई नहीं देखना मुझे, नहीं आप देखो, उसको लेना है, प्रोडक्ट लेने के लिए आया वो, आप जबरदस्ती उसको बातें समझा समझा के खींच रहे हो। और कई लोग क्या होते हैं, सर देखो ये प्रोडक्ट है, लेना तो लो, नहीं लेना तो मत लो। तो अब ये mindset हो गया। आपको क्या करना है, आपको Customer समझना है किस कैटेगरी के अंदर आता है और उसके हिसाब से उसको समझाने की कोशिश करनी है। आप चाहो तो आप टेस्टिमोनियल्स भी इकट्ठे करके जा सकते हो पहले से ही, जब Sales करने के लिए जा रहे हो आप दिखा सकते हो, देखो सर ये श्यामला एंड सन्स ने भी हमारा प्रोडक्ट यूज़ किया था, इसकी वजह से उनको देखो कितना बेनिफिट हुआ था। आप ये भी कर रहे हैं हमारा प्रोडक्ट, आप भी कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, इससे एक रिलेशन बनता है, लोगों को लगता है अच्छा ये भी किया था। जैसे अगर आप कभी गाड़ी लेने के लिए जाओगे तो आपको ऐसी पिचेस मारी जाती है कि आ, आपके मोहल्ले के अंदर यहाँ पे, हाँ अभी हमने इस जगह पे भी गाड़ी डिलीवर कर रही है, अभी हमने यहाँ पे भी डिलीवर करी है। बहुत सारी दुकानों के अंदर आपने देखा होगा कहीं ना कहीं वो रिलेशन ढूँढने की कोशिश करते हैं। इसको मैं कहता हूँ रिश्तेदारी ढूंढना। तो बहुत अच्छी चीज़ है Sales के अंदर, क्योंकि हमको अगर किसी का ट्रस्ट गेन करना है तो रिश्तेदारी ढूंढनी है। मैं ये नहीं कह रहा कि रिश्तेदारों पर ट्रस्ट किया जा सकता है, पर मैं ये कह रहा हूँ कि रिश्तेदारी से एक लेवल का ट्रस्ट ऐड कर सकते हैं। जब भी आप किसी को पिच मारो तो एक चीज़ का और ध्यान देना, आपकी जो बोलने का तरीका है वो उनको मैच करे। अगर वो आराम आराम से बोलते हैं तो आप भी आराम आराम से बोलने की कोशिश करो, अगर वो फास्ट बोलते हैं तो आप भी फास्ट बोल सकते हो, ज़बरदस्ती नहीं है। पर सिंपल सी बात, अगर वो मेरी तरह, जैसे अभी मैं नॉर्मली बोल रहा हूँ, अगर वो इस तरीके से बोलते हैं और आप बोलो हाय सर मेरा नाम है Sahil Khanna और आज मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से मैं आपको Sales सिखा सकता हूँ, यार ऑफ हो जाता है बंदा। अगर मैं यूट्यूब की बात करके चलूँ तो मैंने ये टोन पकड़ रखी है क्योंकि मास लोगों को ये वाली टोन चाहिए, जिनको नहीं चाहिए, जिनको फास्ट चाहिए वो उनके पास में स्पीड है, यूट्यूब पे स्पीड बढ़ा लो, बात खत्म। अब एक चीज़ मान के चलना, जब भी आप Sales करने के लिए जाओगे तो उसी टाइम पे क्लोज नहीं होने वाला। आइडियली अभी आप क्या कर रहे हो, आपने उसकी प्रॉब्लम समझी है, उसको अपना सॉल्यूशन बताया है और सॉल्यूशन बताने के बाद में प्राइस बताया है। स्टार्टिंग में प्राइस नहीं बताना कि सर मेरा प्रोडक्ट इतना रुपए का और मैं ये कर सकता हूँ। अगेन मैं बात कर रहा हूँ हाई टिकट प्राइसेस की, तो बाद में अगर आप बताओगे, क्योंकि उसको पता लग चुका है, पहले आप उसका ट्रस्ट गेन कर चुके हो, उसकी प्रॉब्लम समझ चुके हो और आप बता चुके हो उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी, उसको दिख चुका है। अब वो कह रहा है भाई कितने रुपए देने हैं, अब आप उसको कह रहे हो इतने रुपए देने हैं, वो कहेगा हाँ हाँ ले ले। पर ऐसा आइडलिस्टिक क्राइटेरिया में नहीं होता है, पर ऐसे आइडल सिचुएशन में होता है, रियल में नहीं होता है। Customer कहता है हाँ मैं सोच के बताता हूँ या कुछ भी करके बताता हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है, Customer आपको कहता है अगली मीटिंग में मिलते हैं या फॉलो अप लेना वगैरह वगैरह। तो ये जो फॉलो अप वाला सीन है ना, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अंदर एक मैं फ्रेमवर्क बताना चाहूँगा जो मैंने कहीं पे पढ़ा था, टी डी पी पी आर। मतलब आपको टाइम पता होना चाहिए, डेट पता होनी चाहिए, किस जगह पे मीटिंग होने वाली है, कौन-कौन उसके अंदर रहेगा और उस मीटिंग का एजेंडा क्या रहने वाला है। बेसिकली आपको इन चीज़ों को पहले से ही कंसिडर करके चलना है कि आप अगर मीटिंग करने के लिए जा रहे हो, कहाँ पर जाओगे, किस टाइम जाओगे, किसके साथ जाओगे, कौन-कौन वहाँ पे आने वाला है और एजेंडा क्या रहने वाला है। अगर आप ये सारी चीज़ों को करोगे तो आपकी अगली मीटिंग प्रॉपर तरीके से शेड्यूल रहेगी। ये बात करना, ठीक है सर फिर अगली बार मिलते हैं। अगली बार कब मिलते हैं? अब मान के चलते हैं वो कन्विंस नहीं हुआ तो आपने कहा ठीक है सर मैं आपको हफ्ते बाद कॉल करके बात करता हूँ। हफ्ते बाद आपने कॉल करके, मतलब डिपेंड कर रहा है हफ्ता या एक दिन या दो दिन, डिपेंड कर रहा है प्रोडक्ट क्या है, सिचुएशन क्या है, Customer क्या है, ठीक है। ये आपको over the period of time experience से समझ में आएगा कब करना है कब नहीं करना है। और आप बाद में जब भी कॉल कर रहे हो तो आप कॉल करके क्या कह रहे हो, ठीक है सर एक और मीटिंग करते हैं, मैं अपने एक सीनियर को भी लेके आता हूँ अपने साथ में, वो आपको बेटर तरीके से समझा पाएंगे। तो यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, आपने कई बार देखा होगा, अगर आप business करते हो या कुछ भी करते हो, आपने कहीं पे भी देखा होगा, ये जो बोला जाता है कि मैं किसी और को भी साथ में लेके आता हूँ, मैनेजर को भी लेके आता हूँ, तो वो जो लोग लेके आते हैं ना वो क्लोजिंग एक्सपर्ट्स होते हैं। उनका मेजरली फोटो ही होता है, उनको क्लोज करने का फॉर्मूला आता है। बेसिकली उनको पता है कि इमोशनली, लॉजिकली तो सिंपल सी बात जो उनका टीम मेंबर है वो समझा गया कि लॉजिकली आपको प्रोडक्ट क्यों लेना चाहिए, सारी प्रॉब्लम्स को मैं मान के चल रहा हूँ पहले से ही सॉल्व करके जा रहा है मीटिंग के अंदर, पर वो जो इमोशनल ट्रिगर वाला सीन है ना, वो एक्सपर्ट सॉल्व करने की कोशिश करता है। तो वो एक्सपर्ट क्या करने की कोशिश करता है, क्लोजिंग करनी कैसे चाहिए, थोड़ा सा अब इसको भी समझने की कोशिश करते हैं डिटेल के अंदर। तो सबसे पहली चीज़ क्या हो रही है, Customer क्यों नहीं ले रहा, हमको ये चीज़ समझने की कोशिश करनी है। तीन चार रीजन ही तो हो सकते हैं, और क्या होगा। पहली चीज़ कि Customer डर रहा है आपका प्रोडक्ट लेने से, दूसरा आप डर रहे हो Customer को ढंग से सारी चीज़ें बताने में, तीसरा रीजन ये हो सकता है Customer एक्चुअली बिजी है किसी चीज़ के अंदर, वो लेना चाहता है आपका प्रोडक्ट पर वो किसी चीज़ में बिजी चल रहा है, इस चक्कर में नहीं हो पा रहा। या चौथा तरीका क्या होता है, इनर्शिया। कई बार क्या होता है, लोग ना प्रोडक्ट लेने से पहले एक मोमेंटम लेना चाहते हैं कि यार अभी नहीं लेना, अभी नहीं लेना, अभी नहीं लेना, फिर अचानक जब वो लेने के लिए आते हैं तो इकट्ठे ही बहुत कुछ ले लेते हैं, तो वो खर्चा नहीं करते एक लेवल के ऊपर। तो हो सकता है इनर्शिया हो, तो आपको फॉलोअप लोगे, बार बार कन्विंस करोगे, अचानक वो कहेगा हाँ हाँ ठीक है ले लेते हैं, चल खत्म करते हैं। तो उसने डिसीजन ले चुका है, वो लेना चाहता है आपका प्रोडक्ट, पर वो बस अपने आप को ना रोक रहा है, नहीं अभी नहीं लेना, अभी नहीं लेना, अभी नहीं लेना, अभी नहीं लेना। तो आपको उसको मेंटेन अगर फॉलोअप में रखोगे तो वो कन्वर्ट हो सकता है। मेजरली अगर देखा था ये चार ही रीजन है जिसके चक्कर में वो क्लोज नहीं हो रहा है। पर यहाँ पे एक और प्रॉब्लम हो सकती है, हमने जो कंसिडर नहीं करके चली वो ये थी कि उसके कुछ objections रह गए थे जो पहली मीटिंग हुई है या फिर सेम मीटिंग चल रही है, मान के चलते हैं कि हम उसी में कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्यों नहीं ले रहा वो? क्योंकि उसके कोई ना कोई क्वेश्चंस है जो कि अनआंसर्ड है। तो यहाँ पे आप समझने की कोशिश करो क्या क्या क्वेश्चंस अनआंसर्ड है। और ये भी रीजन हो सकता है ना कि उसको प्राइस का इशू हो तभी नहीं ले रहा हो। तो आप उसको बताओ कि आप देखो भाई कितने रुपए खर्च करना चाहते हो, मुझे थोड़ा समझाओ। वो कहता है मान के चले मैं सौ रुपये खर्च करना चाहता हूँ, मैं एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ, और आपका प्रोडक्ट एक सौ बीस रुपये का है। तो आप बोलो कि सौ रुपये में अगर आप खर्च करोगे, मैं क्या कह रहा हूँ खाली बीस रुपये तो बढ़ाने, अगर आप बीस रुपये बढ़ाओगे तो आपका business यहाँ से यहाँ पहुँच सकता है, क्योंकि हमारा प्रोडक्ट इससे नीचे नहीं आता है।
या फिर आप उनको ऑल्टरनेट चॉइस दे सकते हो कि मतलब अगर आपकी कंपनी अलाउ करती है, ठीक है सर आप सौ रुपये ही दो, सौ की जगह मैं कहता हूँ कि आप ना दो दो सौ रुपये या बीस रुपये महीने का दो। यहाँ पे एक और ऑप्शन हो सकता है, जैसे इंडिया मार्ट के अंदर होता है, आपसे वो मंथली बाँध लेते हैं, आपसे बड़ा अमाउंट नहीं लेते, वो आपको कहते हैं महीने का सर दो हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये दे दो, आपको ज़्यादा बड़ा खर्च करना नहीं करना ना, आप महीने का दो, कोई टेंशन नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है, वो इनर्शिया बड़ा पैसा खर्च करने का रुक जाता है। दो हज़ार रुपये महीना खर्च करने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती, पर अगर मैं उनको कहूँ चौबीस हज़ार रुपये साल का दो तो वो डरेंगे, या फिर मैं उनको बीस हज़ार रुपये भी साल का कहूँगा तो वो भी उसमें डरेंगे, पर दो हज़ार रुपये महीने में उनको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। तो ये एक आर्ट है जो कि एक क्लोजिंग एक्सपर्ट को समझनी पड़ेगी, और ये मैं कह रहा हूँ कि सबसे टफेस्ट चीज़ है किसी भी Sales process की, क्योंकि ये सिखाई नहीं जा सकती। मैं आपको जो भी बता रहा हूँ ये फ्रेमवर्क के बारे में बता रहा हूँ कि आप ऐसा कर सकते हो, ऐसा कर सकते हो, पर क्लोजिंग एक्सपर्ट बनने के लिए आपको खुद से एक, मैं कहूँगा, अपना इनर्शिया ओवरकम करना होगा। जो आपको चीज़ें रोक रही है उन बाउंड्रीज को तोड़ के आगे निकलना पड़ेगा। कई बार एक ट्रिक काम करती है कि आप उनको स्टोरी सुनाओ कि सर रामलाल एंड सन्स थे, उनको भी यही सेम प्रॉब्लम थी कि वो कह रहे थे कि नहीं लेना नहीं लेना, तो मैंने उनको ज़बरदस्ती, मैंने कहा कि सर आप करके देखो, मेरे ऊपर विश्वास रखो। उन्होंने मेरे पे विश्वास रख के किया और देखो आज वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए। अगेन मैं यहाँ पे इंटीग्रिटी ख़राब करने की बात नहीं कर रहा, मतलब झूठ नहीं बोलना है, पर आप जेन्युइनली करने की कोशिश कर। अब क्लोजिंग के टाइम पे आपको कुछ चीज़ों को कंसिडर करके चलना है। तो सबसे पहली चीज़ है आर्ग्यूमेंट्स। मैंने नॉर्मली देखा है कि Customer के पास में लोग जाते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, एक घंटा लगा लेते हैं, समझाते हैं, उसके बाद Customer कहता है कि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, वो ऑफेंड हो जाते हैं और आर्ग्यू करने लग जाते, तू को क्यों नहीं बोला भाई, तूने टाइम वेस्ट क्यों किया मेरा। तो सिंपल सी बात, ये एक राइट प्रोसेस नहीं है। कई लोग क्या करते हैं, कई अपने ओपिनियन शेयर करने लगते हैं, सर मेरी मानो तो आप ये ले लो, मैं बता रहा हूँ आपको सर ये बेस्ट है आपके लिए ऑप्शन। और कई लोग ओवर सेल करने की कोशिश करते हैं। ओवर सेल देखो, दो कंडीशन इज ओवर सेल। एक होता है ओवर सेल, मतलब मैंने आपको वादे किए जो कि झूठे थे, मतलब मैंने आपको कहा कि मैं आपको दस चीज़ें दूँगा और मैंने आपको एक्चुअली दी पाँच चीज़ें, ठीक है। दूसरा क्या होता है, एक होता है साइकोलॉजिकल ओवरसेल, वो क्या होता है मिसकम्युनिकेशन। यहाँ पे मैं एग्जांपल देना चाहूँगा अपना ही। तो हमने क्या किया, हमने digital marketing का ऑनलाइन कोर्स किया, तो मैं ऑफलाइन भी कराता था पहले, तो वहाँ पे भी मैं लाइफ टाइम सपोर्ट देता था, मतलब उन लोगों को मैं फ़ोन में व्हाट्सएप पे ऐड करके रखता था और वो मुझसे कभी भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आज भी पूछते हैं मुझसे वो, ठीक है। पर मैंने जब ऑनलाइन शुरू किया तो मैंने कहा अगर मैं इसको ऑनलाइन ले जाना चाहता हूँ तो मैं लाइफ टाइम सपोर्ट नहीं दे सकता, मेरे को बीच में लोग लाने पड़ेंगे। तो मैंने टीम मेंबर्स लेके आया और मैंने उनको कहा आपको सपोर्ट मेरी टीम मेंबर्स देंगे। अब सपोर्ट इंक्लूड्स व्हाट, मेरे को ऐसा लगता था कि जो चीज़ मैंने पढ़ा दी है क्लास के अंदर मैं सबको करके दिखा रहा हूँ ऐसे करो, अगली क्लास के अंदर मैं लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, किसी को कोई दिक्कत आई है तो मुझसे पूछो, और अगर आ रही है मैं उनके हाथ के हाथ प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ, और वो कोर्स चल रहा है तीन महीने चार महीने, तो मैं मान के चल रहा हूँ वो प्रॉब्लम सारी की सारी सॉल्व हो चुकी है। तो अब अगर कोर्स खत्म हो गया है और कोई बहुत ही बेसिक चीज़ पूछ रहा है, एग्जाम्पल के लिए हमने पूरा कोर्स digital marketing का सीख लिया और कोई पूछ रहा है कि वेबसाइट कैसे बनानी है या फिर मेरी वेबसाइट बना के दे दो, ऐसे ऐसे क्वेरीज आ रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो सपोर्ट को समझ ही नहीं पाए सपोर्ट की डायरेक्शन क्या थी। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, Customer की है या हमारी है, दोनों की है। Customer शायद उसको ओवर थिंक कर गया, या फिर हम कह सकते हैं हमने अपने कम्युनिकेशन में फेलियर कर दिया, हमने उनको बताया ही नहीं कि सपोर्ट इंक्लूड्स what, support का मतलब क्या होता है। सपोर्ट, हमने कहा सपोर्ट देंगे, हम आपको पाँच महीने का सपोर्ट देंगे, हमने ये तो नहीं कहा कि हम आपको वर्किंग आवर्स के अंदर सपोर्ट देंगे। तो लोग रात को एक बजे कॉल कर रहे हैं टीम मेंबर को, दो बजे कॉल कर रहे हैं और बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें कह रहे हैं कि अभी आओ एनी डेस्क पे अभी सॉल्व करके दो। तो ये रियलिस्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने ओवरसेल नहीं किया, हमने मतलब हमारी इंटीग्रिटी नहीं थी कि हमको झूठ बेच के किसी को बेचना है, हमने ऑनेस्टली किसी को सपोर्ट देने की कोशिश करी, पर वो कम्युनिकेशन फेलियर हो गया। तो ओवरसेल में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मैंने अभी रिसेंटली सीखी है, वो है कम्युनिकेशन। कि आप किसी को कुछ भी बेच रहे हो, कोई भी सर्विस दे रहे हो ना, उसको पूरा डिटेल के अंदर एक्सप्लेन करो। अब मान के चलते हैं अगर मैं ऑनलाइन कुछ बेच रहा हूँ तो मैं सब कुछ डिटेल में नहीं ले सकता, पर हमको वो भी कोशिश करनी है डिटेल के अंदर सारी चीज़ों को कैसे इंक्लूड कर सकते हैं। एक चीज़ और देखी है मैंने, वो क्या है, लोग अपने कॉम्पिटिटर्स की बुराइयाँ करते हैं, उसको तो बेकार है सर, वो छोड़ो, वो क्यों ले रहे हो, हमारा बेस्ट है, हमारा लो वो बेकार है। ये जो चीज़ है ना, ये भी मतलब एक नेगेटिव इमोशन क्रिएट करती है। इट्स बेटर कि ऐसी चीज़ों को अवॉइड किया जाए। तो चलिए मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताता हूँ क्लोजिंग करने की, जो कि बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं और जो कि टर्म्स बनी पड़ी है। आप इन सबको मिक्स एंड मैच कर सकते हैं या फिर अपने खुद के फॉर्मूले क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है इन्विटेशनल क्लोज, मतलब आपने उनको अपना प्रोडक्ट या सर्विस दे दिया यूज़ करने के लिए और आपने कहा आप यूज़ करो, फिर मेरे को बताना कि आपको कैसा लगा। एग्जाम्पल के लिए digital marketing की बात करके चलूँ तो कई लोग दो दिन की, तीन दिन की, सात दिन की सर्विस फ्री देते हैं। तो आप पहले सर्विस देते हो फिर ले लेते हो। आपने बहुत सारी साइट्स देखी होगी जो आपको seven day trial, thirty day trial या फ्री ट्रायल देती है। तो ये जो तरीका है ये भी वही सेम तरीका है जहाँ पे Customer को एक तरह से मैं कह रहा हूँ इन्वाइट किया जा रहा है पहले प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप हमारा प्रोडक्ट कंटिन्यू कर सकते हैं। अगला है प्लान ऑफ एक्शन क्लोज, मतलब आपने सीधा बोला कि सर ये ऑफर आज तक है आपके पास में, आज मुझे बता दो येस और नो के अंदर, अगर आप लेना चाहते हो तो बता दो, नहीं लेना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये क्या है, यहाँ पे हमने एक तरह से क्वेश्चन छोड़ दिया उसके लिए येस और नो का, उसको एक ही चुनना है। एक तरीका और है प्रेफरेंस क्लोज। प्रेफरेंस क्लोज का मतलब क्या होता है, Customer अगेन प्रोडक्ट नहीं ले रहा तो कोई ना कोई रीजन है, तो हमने कहा सर आप बताओ आप कन्वर्ट क्यों नहीं हो रहे, आप क्या चाहते हो। तो कई बार आपने ये भी सुना होगा, ये नहीं सुना, मतलब मैं बेसिकली मार्केट में बहुत रहा तो मुझे बहुत सारी चीज़ें ऐसा लगता है कि सुना होगा आप, और मैं मान लेता हूँ बाय डिफॉल्ट कि तुम लोगों ने भी सुना होगा। तो एक क्या होता है, हम Customer को कहते हैं कि सर आप क्या चाहते हो मुझे बताओ, मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आप सर्विसेज क्या चाहते हो, आप प्राइस कितना देना चाहते हो। तो यहाँ पे हम Customer समझने की कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं एक बीच का ब्रिज लेके आए जहाँ पे हम उसको ऑफर कर सके। आपने देखा होगा अगर आप कपड़े वपड़े रिटेल दुकान लेने जाते हो वहाँ पे नेगोशिएशन चलता है ना, वो इसी कंडीशन के अंदर आ रहा है। अगला है ऑल्टरनेटिव क्लोज, और ये बहुत ही डीप स्ट्रेटजी है, कई लोग इसको मास्टर कर पाते हैं और कई इंडस्ट्री के अंदर ये मास्टर हो पाता है। इसका मतलब क्या होता है कि आपने बेचने के लिए गए थे हवाई जहाज और बेच के आए आप खाली खाना। मैं एग्जांपल कह रहा हूँ आपको, आपने अपने प्रोडक्ट की बड़ी चीज़ बेचने की जगह एक छोटी चीज़ बेची। तो ये बहुत डीप चीज़ है, अगर आप समझने की कोशिश करो। यहाँ पे क्या हुआ, छोटी जो चीज़ बेची ना वो कहीं ना कहीं अट्रैक्ट करेगी लोगों को बड़ा प्रोडक्ट लेने की। तो ये भी एक बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी है। अगला है ऑथराइजेशन क्लोज। और यहाँ पे क्या होता है, हम अपनी अथॉरिटी दिखाते हैं। तो मतलब हमने पिच मार दिया और मैंने सीधा बोला कि सर कब से शुरू करना है, ऐसा करता हूँ मैं आपको इनवॉइस भेजता हूँ, आप पेमेंट कराओ, कल से शुरू करते हैं। ये जो मैं टोन रख रहा हूँ इसमें मैं अपनी अथॉरिटी दिखा रहा हूँ और मैं उसको ऑप्शन ही नहीं दे रहा प्रोडक्ट रिजेक्ट करने का। मैं सीधा कह रहा हूँ मेरे को कन्विंस आ गया है भाई, तेरे को समझ में आ चुका है, चल अब लेते हैं और ख़त्म करते हैं। बहुत सारी जगहों पे काम करता है। अगला तरीका और है, वो है थिंक इट ओवर. मतलब सर आप सोच लो, मेरे को आराम से तसल्ली से बता देना, कोई जल्दी नहीं है। तो कई बार क्या होता है, Customer कंफ्यूज होता है, आपके ऑफर बहुत अच्छे हैं और आपको पता है आपने उसको कन्विंस किया है ना, रात भर उसको सोने नहीं देने वाला। तो आपने क्या करा, अभी वो इंस्टेंटली उतना पैसा नहीं दे सकता। ये नॉर्मली हाई टिकट के लिए हम बात कर रहे हैं, तो वो इंस्टेंटली पैसा नहीं दे सकता। आपने ये बोला और आप चले गए। अब उसके रात भर दिमाग में चल रहा है क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है। फिर आप जब गए क्लोज मार के आ गए। मान के चलते हैं आपने Customer को क्लोज कर दिया और आपने उसको सर्विस भी दे दी जो आपने उसको कमिट किया था। अब next step is referral. Customer से रेफरल लेके आने हैं। अब रेफरल कैसे आएगी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Customer के साथ रिलेशनशिप बना के। मैं कह रहा हूँ Sales के टाइम पे, Sales के बाद में भी अगर आप अच्छे रिलेशनशिप बनाते हो तो आप जब उनको कहते हो एक रेफरल लाने के लिए, वो कहता है हाँ ये अच्छे लोग हैं यार, इनको ला के देते हैं आगे से। हमारा इंटरनेशनल का जो काम है वो सारा रेफरल पे चल रहा है। मैंने अपनी इंजीनियरिंग टाइम पे कुछ क्लाइंट्स ऑनबोर्ड किए थे, उन्हीं के रेफरेंस से अपने आप क्लाइंट्स आ रहे हैं, मैं कोई मेहनत नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स बताना चाहूँगा जो कि आपको ध्यान देने हैं अच्छे रिलेशनशिप बनाने के लिए। सबसे पहली चीज़ है आपको अच्छा लिसनर बनना है। मैंने बताया Sales के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Customer की प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना। अगर आप ऊपर वाले प्रोसेस की बात करके चलो तो सत्तर परसेंट तो वही है ना, पहले दो स्टेप ही सेवेंटी परसेंट है। अगर सेवेंटी परसेंट वही है तो मतलब आपको सुनना ज़्यादा है। जितना ज़्यादा आप सुनोगे उतना अच्छा आप उनको ऑफर कर पाओगे। तो लिसनिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला है ट्रस्ट गेन करना। ट्रस्ट गेन करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ट्रस्ट वर्दी बनना पड़ेगा। अगर आप किसी का ट्रस्ट जीत पाओगे तभी आपको वो कोई ट्रस्ट देने की कोशिश करेगा। और चुगलखोर नहीं बनना है, यहाँ की बातें उधर भी नहीं करनी है। छोटी छोटी जो चीज़ें होती है ना, ये नुकसान देती है लॉन्ग रन के अंदर। Customer के साथ में लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करो। मतलब मैं बात कर रहा हूँ कि Sales करने से पहले, Sales करने के बाद में भी उससे पूछते रहो, सर कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, सब सही चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है। तो एक देखो सिंपल सी बात, एग्जीक्यूशन टीम का काम अलग होता है। अगर मैं digital marketing की बात करके चलूँ तो एक Sales टीम हुई जिन्होंने Customer को ला के दिया, उसके बाद में एग्जीक्यूटर है जो एक्चुअली काम कर रहे हैं, उनके ऊपर एक मैनेजर है जो Customer के साथ में टच में है। Sales वाला तो अलग हो गया ना, पर आइडली अगर एक अच्छा सेल्समैन बनना है तो वो सेल्समैन Customer के साथ में टच रहता है, सर कोई दिक्कत आ रही हो तो मुझे बताना, डायरेक्टली मैं सॉल्व करवा दूंगा, टेंशन मत लेना। तो यहाँ पे क्या होता है, Customer को दो पॉइंट्स मिल जाते हैं, एक तो मैनेजर भी मिल रहा है जिससे वो बात कर पा रहा है, जो एग्जीक्यूशन कर रहा है, प्लस उसका सेल्समैन, वो कह रहा है इसने हाथ नहीं छोड़ा भाई, बेचने के बाद भी मेरे साथ जुड़ा हुआ है। अगला है Customer को अपने फ्रेंड की तरह ट्रीट करना है। अब फ्रेंड की तरह ट्रीट करने का मतलब ये नहीं है कि शराबे पीने के लिए जा रहे हो भाई, शराबे पिएगे ऐच करेंगे। फ्रेंड की तरह ट्रीट करने का मतलब उसको ऑनेस्टली बताने की कोशिश करनी है कि कैसे आप उसकी हेल्प कर सकते हो, उसको आपसे वो वाली वाइब्स आनी चाहिए कि यार ये एक अच्छा आदमी है। अगला है Customer को क्रिटिसाइज करना। Customer को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए आइडल कंडीशन के अंदर। आप Customer को कह रहे हो भाई तेरे बस की कुछ नहीं है, तू छोड़ दे, तू रहने दे, ये वो वो फलाना ढमकाना, ये गलत चीज़ें हैं। अगला अपने Customer को जैसे वो है वैसे एक्सेप्ट करना है, जजमेंटल नहीं होना है। तो जैसे मैंने एग्जांपल देके चला कि आ, मैंने अपना जो कोर्स किया उसके अंदर हमने सपोर्ट की बात करी, तो सपोर्ट की बात करी, Customer रात को एक बजे फ़ोन कर रहा है, तो मैं यहाँ पे उसको क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा कि यार ठीक है ना, उस, वो उस टाइम पे फ्री होगा, ऑफिस से उस टाइम पे फ्री होता है, पर यहाँ पे मेरी गलती है ना, क्योंकि मैंने उसको कम्युनिकेट नहीं किया भाई रात को कॉल नहीं करनी है तेरे को। तो यहाँ पे हमको अपनी गलतियां भी एडमिट करनी सीखनी पड़ेगी। थोड़ा सा चापलूस भी बनना पड़ेगा। चापलूस मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप उनकी हर चीज़ में हाँ में हाँ मिलाओ, आइडियली तुमको हाँ में हाँ मिलाना है, पर यहाँ पे एक चीज़ और है, आप उनकी थोड़ी सी तारीफ करो इमोशनल लेवल पे। सर आज तो आप अच्छे लग रहे हो, ये सूट अच्छा लग रहा है आपके ऊपर, अरे नया हेयर स्टाइल, वाह बहुत अच्छा है, ऐसा सीन। या अगर आपने उनको फ़ोन पे सेव कर रखा है, उन्होंने कोई स्टोरी डाली है, कुछ भी डाली, आपने व्हाट्सएप पे स्टोरी देखी, आपने रिप्लाई कर दिया, वेरी गुड सर, बेटी आपकी बहुत प्यारी है। अगला है फोकस। ये चीज़ें हैं जो मैं स्टार्टिंग से बोलता हुआ आ रहा हूँ। एक अच्छा सेल्समैन वही है जिसके पास फोकस है, कंसंट्रेशन है। मतलब अगर वो Sales करने के लिए जा रहा है तो वो टाइम बाउंड है, स्ट्रैटेजिक है कि मुझे कैसे चलना है। मतलब सिंपल सी बात, हम जो भी बात कर रहे हैं, हमको दोस्त बनाना है, ये करना है, ये करना है, इसका मतलब ये नहीं है कि कल को मेरी बेटी की शादी हो रही है तो मैं उसको बुला रहा हूँ क्योंकि मैंने उसको एक प्रोडक्ट सेल किया था। ऐसा नहीं हो रहा है। दोस्त बनाने का मतलब उसको मेरे से ऐसी वाइब आनी चाहिए, क्योंकि मैं स्ट्रैटेजिक हो रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। इमोशनल तो हो रहा हूँ पर मैं स्ट्रैटेजिक हो रहा हूँ। मेरे को इस इस लेवल की दोस्ती नहीं बनानी कि भाई जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा। हमको दोस्ती इन द सेंस का कहने का मतलब है स्ट्रैटेजिक लेवल पे दोस्ती बनानी है कि मैं उसकी एक्चुअली हेल्प करना चाह रहा हूँ, एक business पार्टनरशिप बनानी है। Sales के अंदर डिस्ट्रैक्ट नहीं होने आना कि Sales करने के लिए गए थे, बात चल रही थी कुछ, अचानक मैच की बात शुरू हो गई, उसके बाद कुछ और बात करने लग गए, फिर कुछ और बात करने लग गए, एक बात कहीं और चले गई, एट लास्ट याद आया अरे दो घंटे बात करने का हम बेचने के लिए क्या आए थे। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। मेरे सच्चे दिल से बनाया ये कोर्स आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। बहुत सारे लोग इसको शायद बार बार, दो बार, तीन बार, चार बार देखेंगे। तो आप जितनी बार भी देख रहे होगे नीचे कमेंट के अंदर बताना कि मेरा ये इतने टाइम वाला नंबर है, पाँच टाइम हो गया, छः टाइम हो गया, ताकि मुझे भी अंदर से मोटिवेशन आता रहे। और ये पोस्ट कोर्स है, मतलब ये एक फ्री कोर्स है जिसको आप बाद में पे कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो हमने एक नया मुहिम टाइप ट्राई करके देख रहे हैं, जहाँ पे हम डिटेल्ड वीडियोस एक मिनी कोर्स की फॉर्म में निकालेंगे, जहाँ पे ऑनेस्टली सारी चीज़ें बताएंगे, क्योंकि मुझे पता है इस टाइप की जो वीडियोस होती है, अगर मैं इसको एक 200-300 रुपये का भी कोर्स बना के पैकेज करने की कोशिश करूँ तो बहुत सारे लोग ले लेंगे और मेरे पास में अच्छा खासा नंबर आ सकता है, जो कि शायद यूट्यूब नहीं देगा। पर यहाँ पे मैं एक नया ट्राई करना चाहता हूँ कि अगर आपको ये वैल्यू लगी है, कितने रुपए की भी लगी है, दस रुपए की लगी है, बीस रुपए की लगी है, पचास की लगी है, सौ की लगी है, हज़ार की लगी है, एक लाख की लगी है, जो भी लगी है, आप नीचे कमेंट, मतलब एक इसमें थैंक्स का ऑप्शन है यूट्यूब के अंदर, आप वहाँ से दे सकते हैं। तो मैं टेस्ट करना चाहता हूँ क्या यहाँ से आर ओ आई आता भी है या फिर नहीं आता है। और इसी के साथ आज की ये video खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा होगा। बाय, गुड नाइट, शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप video देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।